नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में 67th BPSC और Cdpo 2022 के लिए करंट अफेयर का क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ये करंट अफेयर का क्वेश्चन किसका है? तो EduTeria के द्वारा जो है प्रैक्टिस सेट लाया गया था BPSC के लिए, ये वॉल्यूम 1 के नाम से। इसमें टोटल आपके 15 सेट थे, तो उसी 15 सेट का 450 प्रश्न केवल एक वीडियो में डिस्कस किया जाएगा। ये करंट अफेयर का मास्टर वीडियो है, तो आप सभी लोग वीडियो को ध्यान से देखिएगा। जो अभी तक Telegram group join है कि Telegram group join कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और इसका वॉल्यूम 2 भी मार्केट में आ चुका है, तो वॉल्यूम 2 भी जल्द अपलोड किया जाएगा। और वॉल्यूम 2 का प्रैक्टिस सेट 1, 2 और 3 अपलोड हो चुका है, जो अभी तक नहीं देखे जाके देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में वीडियो आपको मिल जाएगा। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। 2020 में जारी भारत में तेंदुओं की स्थिति 2018 रिपोर्ट के अनुसार भारत के किस राज्य में तेंदुए की संख्या जो है सर्वाधिक है? तो भारत के किस राज्य में सर्वाधिक तेंदुआ है? तो मध्य प्रदेश में है। कितना तेंदुआ है मध्य प्रदेश में? तो 3421 तेंदुआ है। पूरे भारत में कितना तेंदुआ है? तो 12,852। सेकेंड स्थान किस राज्य का है? तो कर्नाटक का है। और तीसरा स्थान महाराष्ट्र का है तेंदुए की संख्या में। भारत के किस शहर में एशिया का पहला राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र स्थापित किया जा रहा है? तो पटना में स्थापित किया जा रहा है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, संस्कृति मंत्रालय ने हर साल सुभाष चंद्र बोस की जयंती को किस दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? तो पराक्रम दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है 23 जनवरी को। नेक्स्ट है, यूएन रिपोर्ट 2021 के अनुसार विश्व के विभिन्न देशों में रह रहे प्रवासी भारतीयों की संख्या किस देश में सर्वाधिक है? तो संयुक्त अरब अमीरात में सर्वाधिक है। कितनी आबादी है यहाँ पर? 35 लाख। सेकंड स्थान पर कौन है? तो सेकंड स्थान पर सेकंड स्थान पर अमेरिका है। अमेरिका में कितना? तो 27 लाख है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि एलन मस्क के द्वारा स्थापित कंपनी स्पेस एक्स ने कितने उपग्रहों का एक साथ प्रक्षेपण कर नया कीर्तिमान स्थापित किया है? तो 143 सैटेलाइट को लॉन्च करके कीर्तिमान स्थापित किया है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, फाल्कन 9 रॉकेट के माध्यम से, फाल्कन 9 रॉकेट के माध्यम से। नेक्स्ट है, व्यक्तिगत रूप से लगातार 2 ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला खिलाड़ी हाल ही में कौन बनी है, उनका नाम क्या है? तो पीवी सिंधु उनका नाम है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नीति आयोग के दूसरे इनोवेशन इंडेक्स नवाचार सूचकांक 2020 में बड़े राज्यों की श्रेणी में पहला स्थान किस राज्य को प्राप्त हुआ है? तो कर्नाटक को मिला है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार को कौन सा स्थान मिला है? तो बिहार को 17वां स्थान मिला है।
नेक्स्ट है ई ई पी आई सी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका फुल फॉर्म होता है electronic electronic electoral photo identity card होता है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है सोलहवीं बिहार रेजिमेंट के commanding officer colonel Shri Santosh Babu को मरणोपरांत किस सैन्य सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो महावीर चक्र से, महावीर चक्र से। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है the lover boy of the lover boy of Bahlopur पुस्तक किसने लिखी है? बहलौ बहलौपुर पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये लिखा गया है राहुल पंडिता के द्वारा, राहुल पंडिता के द्वारा। इसे दोबारा एक बार पढ़ लीजिए। The lover boy the lover boy of Bahlopur पुस्तक किसने लिखी है? तो राहुल पंडिता के द्वारा लिखा गया है। इसका उच्चारण एक बार आप लोग भी कीजिएगा। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है छियासठवें फिल्म फेयर पुरस्कार 2021 के सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किस फिल्म को मिला है? तो थप्पड़ को मिला है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। छियासठवें फिल्म फेयर पुरस्कार 2021 में जो है सर्वश्रेष्ठ अभिनेता कौन है? तो इरफान खान, अंग्रेजी मीडियम। नेक्स्ट है हाल ही में भारत के अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो एन वी रमना बने हैं, एन वी रमना। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है अमृत महोत्सव के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कर असत कथन का चुनाव करना है, असत कथन को चयन करना है। तो देख लीजिए, यह महोत्सव स्वतंत्रता के 75 वर्ष पूर्व होने के अवसर पर मनाया जाएगा, तो सही है। इस महोत्सव का शुभारंभ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 12 मार्च 2021 को अहमदाबाद गुजरात के साबरमती आश्रम से किया था, तो ये भी सही है। देश के छह स्थानों जम्मू, इम्फाल, पटना, भुवनेश्वर, पुणे, बेंगलुरु में वर्चुअल प्रदर्शनी का आयोजन हुआ, तो ये भी सही है। इस महोत्सव के आयोजन के लिए प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में एक व्यापक समिति का गठन किया गया, जिसमें देश के टू टू फाइव नाइन हस्तियों को शामिल किया गया, तो सही है। तो सारे के सारे कथन आपके सही है, तो एक से अधिक आपके सही हो जाएगा, कोई भी इसमें गलत नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है कि Stockholm International Peace Research Institute SIPRI द्वारा जारी वर्ष 2021 वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार हथियारों के खरीद आयात के मामले में विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? तो विश्व में भारत का स्थान दूसरा है। कौन सा स्थान है? दूसरा है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पहला स्थान किसका है? तो सऊदी अरब का पहला स्थान है। नेक्स्ट है कि भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और स्वीडन के प्रधानमंत्री के बीच 5 मार्च 2021 को आभासी शिखर वार्ता संपन्न हुई। स्वीडन के प्रधानमंत्री कौन है? स्वीडन के प्रधानमंत्री कौन है? तो स्टीफन स्टीफन लोफबेन है। कौन है? स्टीफन लोफबेन है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि हाल ही में नियुक्त राष्ट्राध्यक्षों में से कौन आपके सम्मिलित नहीं है? तो देख लीजिए कौन आपके सम्मिलित नहीं है। निकोल पार्सियंस आर्मेनिया के प्रधानमंत्री हैं, तो सही है। इब्राहिम रईसी ईरान के राष्ट्रपति हैं, तो सही है। ईस्ट बैन ओकॉन सीरिया के राष्ट्रपति हैं, तो ये गलत है। सीरिया के राष्ट्रपति का नाम क्या है? तो सीरिया के राष्ट्रपति हैं उनका नाम है बशर अल असद। क्या नाम है? बशर अल असद उनका नाम है। तो सी आपके जो गलत मैच है। उसके बाद गुइडो बेलिडो पेरू के प्रधानमंत्री हैं, तो ये सही है। ठीक है, तो सी वाला आपके गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2021, 2020-21 का खिताब किसने जीता है? तो किसके द्वारा जीता गया है? तमिलनाडु के द्वारा जीता गया है। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी का खिताब किसने जीता है? तो तमिलनाडु ने जीता है 2021 का ट्रॉफी। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किसे हराकर जीता है? तो बड़ोदरा को हरा के, बड़ोदरा को पराजित करके जीता है। नेक्स्ट है सोलहवां प्रवासी भारतीय दिवस समारोह 9 जनवरी 2021 को संपन्न हुआ। इस समारोह के मुख्य अतिथि कौन थे? तो इस समारोह के जो है मुख्य अतिथि कौन थे? तो सूरीनाम के राष्ट्रपति चंद्रिका प्रसाद संतोखी थे। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट है राष्ट्रीय बालिका दिवस के अवसर पर 20 वर्षीय सृष्टि गोस्वामी एक दिन के लिए किस राज्य की मुख्यमंत्री बनी? सृष्टि गोस्वामी जो है एक दिन के लिए किस राज्य की मुख्यमंत्री बनी? तो उत्तराखंड की, उत्तराखंड की। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस राज्य सरकार ने ओलंपिक एवं एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक विजेता को क्रमशः 3 करोड़ और 1 करोड़ की राशि पुरस्कार के रूप में देने की घोषणा की है? तो राजस्थान सरकार के द्वारा। ओलंपिक जीतेगा तो 3 करोड़, अगर कोई एशियाई खेल जीतता है तो उसे 1 करोड़ दिया जाएगा राजस्थान सरकार के द्वारा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए निःशुल्क कोचिंग प्रदान करने के लिए अभ्युदय योजना की शुरुआत किस राज्य सरकार ने की है? तो उत्तर प्रदेश ने की है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है गणतंत्र दिवस के अवसर पर इस वर्ष कुल कितने पद्म अलंकरण प्रदान किए गए? पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री, तो 119। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पद्म विभूषण कितना दिया गया? तो 7 लोगों को दिया गया। पद्म भूषण 10 लोगों को दिया गया। पद्मश्री एक सौ, एक सौ दो लोगों को दिया गया। नेक्स्ट है कि तीसवां सरस्वती सम्मान 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो तीसवां जो है सरस्वती सम्मान 2020 ये सम्मानित किया गया है डॉक्टर शरण कुमार लिम्बाले को। किसे सम्मानित किया गया है? तो डॉक्टर शरण कुमार लिम्बाले को सम्मानित किया गया है तीसवां सरस्वती सम्मान 2020 से। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये पूछा जाएगा।
नेक्स्ट है डेजर्ट फ्लैग सिक्स वायुसेना अभ्यास किन देशों की मेज़बानी में तीन से सत्ताईस मार्च 2021 को आयोजित किया गया है? तो संयुक्त अरब अमीरात की मेज़बानी में, ठीक है, संयुक्त अरब अमीरात की मेज़बानी में, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार सर्वाधिक वन क्षेत्र, ध्यान रखिएगा सर्वाधिक वन क्षेत्र वाले राज्यों की स्थिति को अवरोही क्रम में सजाना है, तो सजा लीजिए, मध्य प्रदेश, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश, उसके बाद छत्तीसगढ़, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आत्मनिर्भर बिहार के सात निश्चय टू में कौन सी योजना शामिल नहीं है? तो इसमें कौन सी योजना शामिल नहीं है? तो युवा शक्ति बिहार की प्रगति शामिल है, सशक्त महिला सक्षम महिला शामिल है, आरक्षित रोजगार महिलाओं का अधिकार ये शामिल नहीं है, स्वच्छ शहर विकसित शहर ये शामिल है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक बार आप लोग नोट कर लीजिएगा कि सात निश्चय में कौन कौन शामिल है। पहला कौन है? युवा शक्ति बिहार की प्रगति, दूसरा है सशक्त महिला सक्षम महिला, तीसरा है हर खेत तक सिंचाई का पानी पहुंचाना, चौथा है स्वच्छ गांव समृद्ध गांव, पांचवा है स्वच्छ शहर शहर विकसित शहर, छठा है सुलभ संपर्कता और लास्ट है सातवां सबके लिए अतिरिक्त स्वास्थ्य सुविधा। नेक्स्ट है बिहार बजट 2021-22 के अनुसार राज्य का राजकोषीय घाटा जीएसडीपी का कितना प्रतिशत रहा है? तो दो पॉइंट नौ सात परसेंट रहा है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है बिहार में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति प्रतिशत किस जिले में है? तो किस जिले में? पश्चिम चंपारण में। कहाँ पर है? पश्चिम चंपारण में है। उसके बाद नेक्स्ट है कि बिहार में सर्वाधिक ग्रामीण प्रतिशत में जनसंख्या किस जिले में है? तो किस जिले में है? तो समस्तीपुर में है। उसके बाद है कि गंडक एवं कोसी नदी के मध्य में स्थित है, गंडक एवं कोसी नदी के मध्य में स्थित है, तो कौन है? कमला और बागमती है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए कहीं कहीं पर बीच में दो तीन क्वेश्चन अगर अलग आ जाएंगे तो टेंशन मत लीजिएगा, क्योंकि सभी सारे करंट ही हैं। कहीं कहीं पर जो जैसे कि एक पेज का फोटो को अगर फोटो खींचे हैं तो उसमें मान लीजिए कि अगर उसको हटा देंगे तो क्वेश्चन बहुत बड़ा हो जाएगा, तो इसलिए उसको रख लिया गया है, तो कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है कि जैव विविधता, जैव विविधता हेतु चौथा वन प्लेनेट सम्मेलन ग्यारह जनवरी 2021 को किस देश के द्वारा आयोजित किया गया है? तो किस देश के द्वारा आयोजित किया गया? फ्रांस के द्वारा, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा जारी states of leopards leopards in India 2018 report के अनुसार 2014 से 18 की अवधि में तेंदुओं की संख्या में कितने परसेंट की वृद्धि हुई है? तो बासठ पॉइंट पाँच परसेंट की, बासठ पॉइंट पाँच परसेंट की आपकी वृद्धि हुई है तेंदुए की संख्या में 2014 से 18 के बीच में। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021 व्यक्तिगत श्रेणी में किसे प्रदान किया गया है? तो किसे प्रदान किया गया है व्यक्तिगत श्रेणी में? डॉक्टर राजेंद्र कुमार भंडारी को, डॉक्टर राजेंद्र कुमार भंडारी को। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 1 अप्रैल 2021 को सत्तरवीं बिम्स्टेक मंत्री स्तरीय बैठक की मेजबानी किस देश ने की है? तो किस देश के द्वारा किया गया है? श्रीलंका के द्वारा किया गया है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड के अध्यक्ष कौन है? तो गोविंद राजुलू चिंताला, ठीक है, गोविंद राजुलू चिंताला। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है अक्षय ऊर्जा नवीकरणीय ऊर्जा के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो पांचवा स्थान है। कौन सा स्थान है? पांचवा स्थान है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है मिस इंडिया, मिस इंडिया 2020 किसे चुना गया है? तो मिस इंडिया 2021 चुना गया है मनासा वाराणसी को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए बिहार के बजट में शिक्षा के लिए कितनी राशि खर्च करने का प्रावधान किया गया है? तो कितना खर्च करने का प्रावधान किया गया है? तो आपके अड़तीस हज़ार, अड़तीस हज़ार पैंतीस पॉइंट नौ चार करोड़ रुपया खर्च करने की बात की गई है, ठीक है, अड़तीस हज़ार पैंतीस पॉइंट नौ चार करोड़ रुपया खर्च करने की बात की गई है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि केन बेतवा लिंक परियोजना हेतु हाल ही में किन दो राज्यों के बीच समझौता हुआ है? तो किसके बीच में समझौता हुआ है? उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के बीच में। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कैच द रेन अभियान, कैच द रेन अभियान भारत सरकार के किस मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है? तो जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि ई परिवहन सेवा शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो हिमाचल प्रदेश बना है। कौन बना है? हिमाचल प्रदेश बना है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है तीसवां व्यास सम्मान 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो शरद पगारे को। किसे? शरद पगारे को। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और सरस्वती सम्मान से किसे? तो डॉक्टर शरण कुमार लिम्बाले को। ये दोनों याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है 2021 विश्व वन्यजीव दिवस का थीम क्या है? तो इसका थीम है forest and livelihoods sustaining people and planet. तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2021 में एक सौ छप्पन देशों की सूची में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो भारत को एक सौ चालीसवां स्थान मिला है, एक सौ चालीसवां स्थान मिला है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पहला स्थान किसे मिला है? तो आइसलैंड को पहला स्थान मिला है। नेक्स्ट है कि riding free my Olympic journey पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो किसके द्वारा लिखा गया है? तो इम्तियाज, इम्तियाज अनीस के द्वारा लिखा गया है, इम्तियाज अनीस के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट है टोक्यो पैरा ओलंपिक 2020 में कुल कितने खेल शामिल हैं? टोक्यो पैरा ओलंपिक 2020 में कुल कितने खेल शामिल थे? तो 22 खेल शामिल थे। कितने? 22 खेल शामिल थे। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत का कितना बड़ा दल गया था? तो चौवन का दल गया था भारत से। नेक्स्ट है कि नौरा, नौरा अल मतरोसी किस देश की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री बनेगी? तो संयुक्त अरब अमीरात की, संयुक्त अरब अमीरात की। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस फिल्म ने, किस फिल्म में जो है, किस फिल्म ने जो है तिरानवा ऑस्कर पुरस्कार 2021 का सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता है? अच्छा क्वेश्चन है। किस फिल्म ने तिरानवा ऑस्कर पुरस्कार 2021 का सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता है? तो नो मैन लैंड ने, नो मैन लैंड ने। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन पूछा गया था जो बिहार दरोगा, जो बिहार दरोगा एग्जाम हुआ था इसका पहले, उसमें पूछा गया था पैरासाइट के बारे में, ठीक है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बदलाव के बाद केंद्रीय मंत्री परिषद में शिक्षा और ग्रामीण विकास मंत्री के जोड़े का चयन करना है। तो केंद्रीय इसमें शिक्षा मंत्री कौन है और ग्रामीण विकास मंत्री कौन है, ये देखना है। तो शिक्षा मंत्री कौन है? धर्मेंद्र प्रधान है। और उसके बाद है ग्रामीण विकास मंत्री कौन है? तो गिरिराज सिंह है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है ई भंडारण लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो बिहार बना है। कौन बना है? बिहार बना है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि ग्राम उजाला योजना के तहत ग्रामीण क्षेत्रों में दस रुपये में एलईडी, एलईडी प्रदान किया जाएगा। इसकी शुरुआत बिहार के किस जिले से हुई है? तो इसकी शुरुआत जो है बिहार के आरा भोजपुर से हुआ है, आरा भोजपुर से। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बिहार का पहला खेल विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थापित, बिहार का पहला खेल विश्वविद्यालय कहाँ पर बनाया जाएगा या स्थापित किया जाएगा? तो कहाँ पर? राजगीर में। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बिहार का पहला नगर वन पार्क कहाँ पर स्थापित किया जा रहा है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। बिहार का पहला नगर वन पार्क कहाँ पर स्थापित किया जा रहा है? तो गया में। कहाँ पर? गया में। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बिहार के पहले कौशल विश्वविद्यालय की स्थापना किस जिले में की जाएगी? तो दरभंगा में की जाएगी। कहाँ पर? दरभंगा में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार सबसे अधिक प्रति व्यक्ति आय वाले राज्यों का सही क्रम क्या है? तो गोवा है, सिक्किम है और दिल्ली है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। साथ ही आपको याद रखना है कि छत्तीसगढ़ में जो गरीबी है सर्वाधिक है, छत्तीसगढ़ राज्य में जो है गरीबी सर्वाधिक है। सबसे कम प्रति व्यक्ति आय कहाँ पर है? तो बिहार में है। कहाँ पर है? बिहार, छत्तीसगढ़ और झारखंड में है। नेक्स्ट है कि चाय महोत्सव, चाय महोत्सव 2021 का आयोजन किस राज्य में किया गया है? तो चाय महोत्सव का आयोजन जो है असम में किया गया है। कहाँ पर? असम में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत और किस देश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास दस्त दस्तलिका सेकेंड का आयोजन किया गया है? तो उज्बेकिस्तान के साथ में। किसके साथ में? उज्बेकिस्तान के साथ में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत के किस राज्य में देश का पहला फायर पार्क स्थापित किया गया है? तो कहाँ पर स्थापित किया गया है? उड़ीसा में। ठीक है, भारत के किस राज्य में देश का पहला फायर पार्क स्थापित किया गया है? तो उड़ीसा में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत में भारत में सबसे बड़ी तैरती सौर ऊर्जा परियोजना का निर्माण किस राज्य में किया जा रहा है? तो कहाँ पर किया जा रहा है? तेलंगाना में किया जा रहा है, तेलंगाना में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है, दोबारा पढ़ लीजिए। भारत में सबसे बड़ी तैरती सौर ऊर्जा परियोजना का निर्माण किस राज्य में किया जा रहा है? तो तेलंगाना में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए राजकोषीय घाटा जीडीपी का कितना परसेंट रहने का अनुमान है? तो 6.8 परसेंट रहने का अनुमान है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दुनिया में स्वचालित कारों को सड़कों पर चलाने की कानूनी अनुमति देने वाला दुनिया का पहला देश कौन बन गया है? अच्छा क्वेश्चन है कि दुनिया में जो है स्वचालित कारों को सड़कों पर चलाने चलाने की कानूनी अनुमति देने वाला दुनिया का पहला देश कौन बन गया है? तो इंग्लैंड बन गया। ठीक है, स्वचालित कारों को ध्यान रखिएगा। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है कि हाल ही में हाल ही में कौन सा देश जो है एस सी ओ का नौवां सदस्य बना है? तो कौन बना है? ईरान बना है। कौन बना है? शंघाई सहयोग संगठन का जो है नौवां मेंबर कौन बना है? ईरान बना है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि ओलंपिक 2020 के पदक विजेता एवं संबंधित खेल के मिलान में कौन सा या कौन से सही नहीं है? इसमें से देख लीजिए कौन से आपके सही नहीं है, तो देख लीजिए।
मीराबाई चानू, मीराबाई चानू भारोत्तोलन उनचास किलोग्राम वर्ग किलोग्राम वर्ग से संबंधित है, तो ये तो सही है। उसके बाद आपका है रवि कुमार दहिया, रवि कुमार जो दहिया है पैंसठ किलोग्राम फ्री स्टाइल से संबंधित है, तो ये गलत है। पैंसठ नहीं, कितना, संतावन किलोग्राम फ्री स्टाइल से संबंधित है। उसके बाद है बजरंग पुनिया संतावन किलोग्राम फ्री स्टाइल से संबंधित है, तो बजरंग पुनिया जो है पैंसठ किलोग्राम फ्री स्टाइल से संबंधित है, तो ये दोनों आपके गलत है, ठीक है। उसके बाद डी है लवलीना बोरगोहेन मुक्केबाजी में चौंसठ से सिक्सटी नाइन किलोग्राम वर्ग किलोग्राम वर्ग में है, तो ये सही है। तो इसमें आपके बी और सी दोनों गलत है, तो जो ई ऑप्शन है ये सही हो जाएगा, ठीक है, एक से अधिक गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत की ओर से दो सौ एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैचों की कप्तानी करने वाले विराट कोहली, विराट कोहली हैं, तो आपको याद रखना है विराट कोहली तीसरे कप्तान है, विराट कोहली जो है तीसरे कप्तान है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पहले कौन है, तो मोहम्मद अजरुद्दीन है, और दूसरे कौन है, तो महेंद्र सिंह धोनी है, और तीसरे कौन है, विराट कोहली हैं। नेक्स्ट है कि संयुक्त राष्ट्र यूएन के महासचिव पद पर निम्न में से किसे दोबारा सर्वसम्मति से चुना गया है, तो किसे चुना गया है, एंटोनियो गुटेरेस को, एंटोनियो गुटेरेस को, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन से महिला खिलाड़ी टेस्ट मैच की दोनों पारियों में अर्धशतक बनाने वाली पहली भारतीय एवं दुनिया की चौथी बल्लेबाज बन गई हैं, तो उनका नाम क्या है, उनका नाम है शेफाली वर्मा। क्या नाम है, शेफाली वर्मा, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने देश के सुप्रीम कोर्ट में पहले किस अश्वेत, ध्यान रखिएगा अश्वेत व्यक्ति और भारतवंशी को जज के रूप में नामित किया है, तो उनका नाम क्या है, उनका नाम है महमूद जमाल। क्या नाम है, महमूद जमाल। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस, इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस अफ्रीकी देश में जो है दस सौ अंठानवे कैरेट के दस सौ अंठानवे कैरेट के दुनिया के तीसरे सबसे बड़े डायमंड की खोज की गई है, तो बोत्सवाना में, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सबसे बड़ा जो हीरा है वो कितने कैरेट का है, तो इकतीस सौ छः कैरेट का है, इकतीस सौ छः कैरेट का है। और सेकंड वाला कितने का है, तो ग्यारह सौ नौ कैरेट का है, ठीक है, ग्यारह सौ नौ कैरेट का है, इतना आपको ध्यान रखना है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि विश्व शरणार्थी दिवस, विश्व शरणार्थी दिवस वर्ल्ड रिफ्यूजी डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है, तो किस दिन मनाया जाता है, बीस जून को मनाया जाता है, बीस जून को, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से किस देश ने बिटकॉइन को कानूनी मान्यता देने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है, तो अल सल्वाडोर बन गया है, अल सल्वाडोर, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि निम्न में से किस अंतर्राष्ट्रीय बॉक्सर एवं उन्नीस सौ अंठानवे एशियाई खेलों के स्वर्ण पदक विजेता का निधन हो गया, उनका नाम क्या है? तो डिक्को सिंह उनका नाम है, डिक्को सिंह उनका नाम है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से किस राज्य सरकार ने असंगठित क्षेत्रों के श्रमिकों के लिए ई निर्माण पोर्टल एवं मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है? तो गुजरात सरकार ने लॉन्च किया है, गुजरात सरकार ने लॉन्च किया है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि विश्व बैंक ने भारत की अर्थव्यवस्था को 2022 में कितने प्रतिशत दर से बढ़ने का अनुमान लगाया है? तो 7.5% के अनुमान से गति से बढ़ने का अनुमान लगाया, ठीक है, सात पॉइंट पाँच प्रतिशत के, सात पॉइंट पाँच प्रतिशत के गति से बढ़ने का अनुमान लगाया है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस राज्य की वाटर ब्यूरियल, वाटर ब्यूरियल को सिक्सटी सेवन में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 में पर्यावरण संरक्षण पर सर्वश्रेष्ठ फिल्म राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है? तो अरुणाचल प्रदेश के, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, इसे मार्क कीजिएगा। किस राज्य की वाटर ब्यूरियल को सिक्सटी सेवन में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 में पर्यावरण संरक्षण पर सर्वश्रेष्ठ फिल्म राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है? तो अरुणाचल प्रदेश को मिला है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है भारतीय रिजर्व बैंक ने, भारतीय रिजर्व बैंक ने जो है विश्ववीर आहूजा, विश्ववीर आहूजा को किस बैंक के प्रबंध निर्देशक और सीईओ के रूप में नियुक्त करने की मंजूरी दी है? तो आपको याद रखना है कि आरबीआई, आरबीआई बैंक के, आरबीआई बैंक के, इस द्वारा देखिए भारतीय रिजर्व बैंक ने, भारतीय रिजर्व बैंक ने जो है विश्ववीर आहूजा को किस बैंक के प्रबंध निर्देशक और सीईओ के रूप में नियुक्त करने की मंजूरी दी है? तो आरबीआई बैंक के, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है निम्न में से किस राज्य सरकार ने जहां वोट वहां वैक्सीनेशन अभियान की शुरुआत की है? तो दिल्ली सरकार के द्वारा इस अभियान की शुरुआत किया गया है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस देश को संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद के लिए 2022-24 की अवधि के लिए चुना गया है? तो भारत को चुना गया है United Nation Economic and Social Council के लिए 2022-24 के लिए, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन जो है वर्ष 2021 में रामसर सूची में शामिल होने वाली भारत की आर्द्रभूमि नहीं है? तो कौन नहीं है? सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान को शामिल किया गया है, भिंडावास वन्यजीव अभयारण्य को भी शामिल किया गया है, वाधवाना आर्द्रभूमि को भी शामिल किया गया है, थोल, थोल झील वन्यजीव अभयारण्य को भी शामिल किया गया है। इन चारों को शामिल किया गया है 2021 में रामसर सूची में, तो एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि सैंतालीसवां रामसर साइट कौन है, ये पूछा जाएगा आपसे, तो हैदरपुर है। कौन है? हैदरपुर रामसर साइट है सैंतालीसवां, ठीक है, हैदरपुर वेटलैंड, तो ई ऑप्शन आपके सही हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से किस राज्य सरकार ने आर्थिक रूप से कमज़ोर आर्थिक रूप से कमज़ोर एससी, एसटी एवं अति पिछड़ा वर्ग के विद्यार्थियों के लिए मुख्य मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना का शुभारंभ किया है। तो किसके द्वारा शुभारंभ किया गया है? राजस्थान सरकार के द्वारा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री अनिरुद्ध जगन्नाथ का इक्यानवे साल की उम्र में तीन जून 2021 को निधन हो गया? तो मॉरिशस के पूर्व प्रधानमंत्री थे, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किसे राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? तो किसे सम्मानित किया गया है? तो आपको याद रखना है ये सम्मानित किया गया है एस बी सरस्वती को। किसे? एस बी सरस्वती को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार ने हाल ही में किस भारतीय तटरक्षक जहाज को संचालित किया जो 105 मीटर अपतटीय गश्ती जहाज़ों की श्रृंखला में तीसरा है? तो सजग। कौन है? सजग। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसे दोबारा देख लीजिए कि भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार ने हाल ही में किस भारतीय तटरक्षक जहाज को संचालित किया जो 105 मीटर अपतटीय गश्ती जहाज़ों की श्रृंखला में तीसरा है? तो सजग उसका नाम है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने टिकाऊ शहरी विकास के क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत और किस देश के बीच समझौता ज्ञापन को हाल ही में मंजूरी प्रदान की है? तो मालदीव को। ठीक है, मालदीव। इस क्वेश्चन को दोबारा देखिएगा कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने जो है टिकाऊ शहरी विकास के क्षेत्र में, ठीक है, सहयोग के लिए, ठीक है, सहयोग के लिए भारत और किस देश के बीच समझौता ज्ञापन को हाल ही में मंजूरी दी गई है? तो मालदीव के साथ में ये मंजूरी दी गई है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि सुप्रीम कोर्ट के किस रिटायर रिटायर्ड जस्टिस ने राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के नए अध्यक्ष के रूप में पदभार संभाला है? तो उनका नाम क्या है? अरुण कुमार मिश्रा उनका नाम है, अरुण कुमार मिश्रा। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय उद्योग परिसंघ का नया अध्यक्ष निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? तो किसे नियुक्त किया गया है? तो टी बी नरेंद्रन को। किसे? टी बी टी बी नरेंद्रन को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार 2021 के विजेता कौन है? अच्छा क्वेश्चन है। गोल्डमैन गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार 2021 के विजेता कौन है? तो मैदा बिलाल है। कौन है? मैदा बिलाल है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, वर्ष 2021 की जनगणना के अनुसार देश की 0 से 18 वर्ष तक की कुल आबादी का कितना हिस्सा बिहार में निवास करता है? तो 11% हिस्सा बिहार में निवास करता है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बिहार का पहला पक्षी उत्सव, बिहार का पहला पक्षी उत्सव कलरव का आयोजन किस पक्षी अभ्यारण्य में किया गया?
किस पक्षी किस पक्षी अभ्यारण्य में किया गया? तो नागी पक्षी, याद रखिएगा, नागी पक्षी अभ्यारण्य जमुई में, नकटी पक्षी अभ्यारण्य जमुई में, तो दोनों में किया गया था। तो एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बिहार के सरकारी स्कूलों में नामांकन के लिए 8 मार्च 2021 से शुरू किए गए विशेष अभियान का नाम क्या है? तो प्रवेश प्रवेश उत्सव इसका नाम रखा गया है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बिहार के किस स्थान पर केंद्रीय जल एवं शक्ति अनुसंधान केंद्र का गठन किया जा रहा है? तो कहाँ पर? बीरपुर में। कहाँ पर? बीरपुर सुपौल जिला में है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर आंसर हो जाएगा। दोबारा देख लीजिए कि बिहार के किस स्थान पर जो है केंद्रीय जल एवं शक्ति अनुसंधान केंद्र का गठन किया जा रहा है? तो बीरपुर में किया जा रहा है, जो सुपौल डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बिहार की पहली और देश की दूसरी बड़ी नदी जोड़ो परियोजना को मार्च 2021 में मंजूरी दी गई। इस परियोजना पर कितना खर्च आएगा? तो उनचास सौ करोड़ रुपये खर्च आएगा। कितना? उनचास सौ करोड़ रुपये खर्च आएगा। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बिहार के किस साहित्यकार के जीवन पर 45 मिनट की फिल्म संबदिया बनाई गई है? तो फणीश्वर नाथ रेणु के जीवन पर। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि वर्ष 2021 के नोबेल शांति पुरस्कार के लिए निम्नलिखित में से किसे चयनित किया गया है? तो किसे चयनित किया गया है? मारिया रेसा और दिमित्री आद्रे मुराटेव को, मुराटोव को, ठीक है, दिमित्री आद्रे मुराटोव को। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो मारिया रेसा फिलीपींस के हैं और दिमित्री आद्रे मुराटोव जो कहाँ के हैं? ये आपके रूस के हैं। तो एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा, ई ऑप्शन आपके सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि हाल ही में 6 अप्रैल को किस केंद्र शासित प्रदेश में विधानसभा चुनाव कराया गया? तो अच्छा क्वेश्चन है कि हाल ही में जो है 6 अप्रैल को किस केंद्र शासित प्रदेश में विधानसभा चुनाव कराया गया? तो पुडुचेरी में कराया गया। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पुडुचेरी में कितने विधानसभा की सीटें हैं? तो 30 हैं। कितने हैं? 30 हैं। नेक्स्ट है महिला एकल यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2021 किसने जीता है? तो किसके द्वारा जीता गया है? तो एमा रादुकानु के द्वारा। कहाँ की हैं? ब्रिटेन की हैं। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि दिल्ली खेल विश्वविद्यालय की पहली कुलपति कौन बनी है? तो कर्णम मल्लेश्वरी बनी है। कौन बनी है? करलम कर्णम मल्लेश्वरी बनी है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि टोक्यो पैरा ओलंपिक 2020 में कितने नए खेलों को शामिल किया गया है? तो दो नए खेलों को शामिल किया गया है, दो। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर से देख लीजिए, टोक्यो पैरा ओलंपिक 2020 में कितने नए खेलों को शामिल किया गया है? तो दो। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि पहला रेशम प्रसंस्करण संयंत्र किस राज्य में खोला गया है? तो कहाँ पर खोला गया है? गुजरात में खोला गया है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि नाबो के लिए भारत का पहला सीएनजी स्टेशन कहाँ पर स्थापित किया जा रहा है? तो वाराणसी में स्थापित किया जा रहा है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि ओलंपिक 2020 में जिम्नास्टिक प्रतियोगिता में जज चुने जाने वाले पहले भारतीय निम्नलिखित में से कौन है? तो दीपक काबरा है। कौन है? दीपक काबरा है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि क्रिकेट की प्रतिष्ठित विजय हजारे ट्रॉफी 2021 किस टीम ने किस टीम ने जीता है? दोबारा देखिए, क्रिकेट की प्रतिष्ठित विजय हजारे ट्रॉफी 2021 किस टीम ने जीता है? तो मुंबई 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 टीम ने जीता है। किस टीम ने जीता है? मुंबई टीम ने जीता है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अमेरिका चंद्रमा पर पहला परमाणु रिएक्टर किस वर्ष तक स्थापित करेगा? तो 2026 तक स्थापित करेगा, 2026 तक। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और कितने किलोवाट का रहेगा? तो 40 किलोवाट की, ठीक है, 40 किलोवाट की। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि वन स्कूल वन आईएएस योजना किस राज्य ने शुरू की है? वन स्कूल वन आईएएस योजना किस राज्य ने शुरू की है? तो केरल के द्वारा शुरू किया गया है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि माइक्रोसॉफ्ट ने किस राज्य में अपना नया भारत विकास केंद्र सुविधा शुरू की है? तो उत्तर प्रदेश में। कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि एरोस्पेस कंपनी ब्लू ओरिजिन की स्थापना किसके द्वारा की गई है? तो जेफ बेजोस के द्वारा इसकी स्थापना की गई है, जेफ बेजोस के द्वारा। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो अमेजोन के मालिक हैं। नेक्स्ट 2021 का ईरान का राष्ट्रपति चुनाव किसने जीता है? तो इब्राहिम रईसी के द्वारा जीता गया है, इब्राहिम रईसी के द्वारा। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि विश्व में विश्व में जो है पाम ऑयल का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? तो इंडोनेशिया है। कौन है? इंडोनेशिया है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है अगस्त 2020 में दुनिया के किस क्षेत्र को जो है जंगली पोलियो से मुक्त घोषित कर दिया गया था? दोबारा देखिए इस क्वेश्चन को कि अगस्त 2020 में जो है दुनिया के किस क्षेत्र को जो है जंगली पोलियो से मुक्त घोषित किया गया था? तो किस क्षेत्र को? अफ्रीका के क्षेत्र को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि यूनाइटेड किंगडम की महारानी एलिजाबेथ द्वितीय का उत्तराधिकारी उत्तराधिकारी कौन होगा? उत्तराधिकारी कौन होगा? तो प्रिंस चार्ल्स होंगे। कौन होंगे? प्रिंस चार्ल्स होंगे। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपके सत्य है? तो देख लीजिए कौन सा कथन आपके सत्य है। लवलीना बोरगोहेन को असम सरकार के द्वारा समग्र शिक्षा अभियान का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, तो एकदम सही बात है। अवनी लेखरा को राजस्थान सरकार की बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ परियोजना के लिए ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो सही बात है, नियुक्त किया गया है। तो दोनों के दोनों कथन आपके सही हो जाएंगे, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस राज्य ने कोविड उन्नीस रोगियों के लिए आयुर्वे-, आयुर्वेदिक टेलीमेडिसिन सुविधा शुरू की है? इस क्वेश्चन को दोबारा देखिएगा कि किस राज्य ने कोविड उन्नीस रोगियों के लिए आयुर्वेदिक टेलीमेडिसिन सुविधा शुरू की है? तो हरियाणा। किसने? हरियाणा के द्वारा शुरू किया गया है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हरियाणा के द्वारा शुरू किया गया है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र जलवायु दूत किसे चुना गया है? तो संयुक्त राष्ट्र जलवायु दूत जो चुना गया है माइकल ब्लूमबर्ग को चुना गया है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ब्लूमबर्ग, यहाँ पर माँ छूट गया है। ठीक है, नेक्स्ट है कि किस बैंक को ई नाम के डिजिटल पेमेंट पार्टनर के रूप में चुना गया है? तो कोटक महिंद्रा बैंक को चुना गया है, कोटक महिंद्रा बैंक को, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि दुनिया की पहली दुनिया की पहली दो नैनोमीटर चिप तकनीक का अनावरण किसके द्वारा किया गया है? तो किसके द्वारा किया गया है? आईबीएम के द्वारा किया गया है, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन के द्वारा, आईबीएम के द्वारा। फिर से देख लीजिए, दुनिया की पहली दो नैनोमीटर चिप तकनीक का अनावरण किसके द्वारा किया गया है? तो आईबीएम के द्वारा किया गया है, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन के द्वारा, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत ने हाल ही में किस देश के साथ दक्षिण चीन सागर में नौसैनिक अभ्यास सिमबेक्स का अट्ठाईसवां संस्करण आयोजित किया है? तो भारत किया है सिंगापुर के साथ में, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है राजस्थान के जोधपुर में मियो का बाड़ा स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो महेश नगर कर दिया गया है। क्या कर दिया गया है? महेश नगर कर दिया गया है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि संयुक्त राष्ट्र महासचिव सचिव द्वारा संयुक्त राष्ट्र महासचिव द्वारा जो है किस भारतीय शांति सेना अधिकारी को मरणोपरांत सम्मानित किया गया है? तो किसे सम्मानित किया गया है? ये सम्मानित किया गया है युवराज सिंह को। किसे? युवराज सिंह को, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोबारा देख लीजिएगा कि संयुक्त राष्ट्र महासचिव द्वारा किस भारतीय शांति सेना अधिकारी को मरणोपरांत सम्मानित किया गया है? तो युवराज सिंह को। नेक्स्ट है टोक्यो पैरा ओलंपिक 2020 का शुभंकर निम्नलिखित में से क्या है? टोक्यो पैरा ओलंपिक 2020 का शुभंकर क्या है? तो सोमाइटी है। क्या है? सोमाइटी है। टोक्यो ओलंपिक 2020 का शुभंकर क्या है? तो मिराई टोबा है। क्या है? मिराई टोबा है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है भारत नवाचार सूचकांक 2020 में उत्तरी पूर्वी पहाड़ी राज्यों में पहले स्थान पर कौन राज्य है? तो हिमाचल प्रदेश पहले स्थान पर है। सेकेंड स्थान पर कौन है? तो उत्तराखंड है। तीसरा स्थान पर कौन है? तो मणिपुर है। चौथा स्थान पर कौन है? तो सिक्किम है। पांचवा स्थान मिजोरम का है। साथ ही आपको याद रखना है कि बड़े राज्यों की श्रेणी में प्रथम स्थान किसे मिला है? तो कर्नाटक को प्रथम स्थान मिला है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि पुस्तक बिकॉज इंडिया कम्स फर्स्ट के लेखक कौन है? तो राम माधव है। कौन है? राम माधव। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक 2020-21 में किस राज्य ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो मध्य प्रदेश ने शीर्ष स्थान हासिल किया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन जो है भारत का पहला इलेक्ट्रिक वाहन शहर बन गया है? तो गुजरात का केवड़िया बन गया है, गुजरात का केवड़िया। तो डी इसका राइट आंसर होगा। लापता व्यक्तियों की पहचान के लिए एक आई एक आई फैमिलिया वैश्विक डेटाबेस किसने लॉन्च किया है? तो इंटरपोल के द्वारा लॉन्च किया गया है। दोबारा देख लीजिए कि लापता व्यक्ति की पहचान के लिए एक आई फैमिलिया वैश्विक डेटाबेस किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो इंटरपोल के द्वारा लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट है कि इनमें से कौन सा भारतीय राज्य तीन तीन देशों से सीमा साझा नहीं करता है? अच्छा क्वेश्चन है। तो असम आपके साझा नहीं करता है, ठीक है, असम, जबकि पश्चिम बंगाल करता है, सिक्किम भी करता है और अरुणाचल प्रदेश भी करता है, ठीक है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोटर वाहन की बैटरी में कौन सा अम्ल प्रयोग में होता है? तो ये मैंने देखना है, हमें देखना है 105, ठीक। एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक 2020-21 में किस राज्य ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो मध्य प्रदेश आपके पहला स्थान हासिल किया है, मध्य प्रदेश पहला स्थान हासिल किया, अभी देख चुके हैं हम लोग। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कौन भारत का पहला इलेक्ट्रिक वाहन शहर बन गया है? तो सेम क्वेश्चन को रिपीट किया गया था दूसरे सेट में भी, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है कि 2023 का आईसीसी का आधिकारिक भागीदार कौन बना है? तो कौन बना है? भारत पे बना है। कौन बना है? भारत पे। तो सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है भारत का पहला इलेक्ट्रिक वाहन लिथियम बैटरी प्लांट किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो कर्नाटक में स्थापित किया जाएगा। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है लिटिल गुरु ऐप किस भाषा का दुनिया का पहला गेमीफिड लर्निंग ऐप है? तो किस भाषा का है? संस्कृत भाषा का है। दोबारा देख लीजिएगा कि लिटिल गुरु ऐप किस भाषा का दुनिया का पहला गेमीफिड लर्निंग ऐप है? तो संस्कृत भाषा का, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत में अपनी तरह की पहली ऑनलाइन विवाद समाधान पुस्तिका किसने लॉन्च किया है? तो किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? नीति आयोग के द्वारा लॉन्च किया गया है ऑनलाइन विवाद समाधान पुस्तिका, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है भारत के रजिस्ट्रार जनरल कार्यालय द्वारा वार्षिक सी आर एस पर आधारित भारत की महत्वपूर्ण सांख्यिकी रिपोर्ट के अनुसार कितने राज्यों या संघ राज्य क्षेत्रों में जन पंजीकरण सौ फीसदी हो गया है? तो चौदह राज्य या संघ राज्य क्षेत्रों में, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और मृत्यु जो है, मृत्यु का पंजीकरण सौ परसेंट कितने राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में हो गया है? तो उन्नीस, ठीक है, कितने? उन्नीस। नेक्स्ट है कि फॉरेस्ट स्टाफ को कोविड उन्नीस से मुकाबला हेतु बीमा कवर देने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा टाइगर रिजर्व चर्चा में रहा है? तो पक्के टाइगर रिजर्व कहाँ पर स्थित है? तो अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है शंघाई सहयोग संगठन की इक्कीसवीं बैठक किस देश में संपन्न हुआ? तो कहाँ पर संपन्न होता है? तजाकिस्तान में संपन्न होता है। कहाँ पर? तजाकिस्तान में संपन्न होता है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तजाकिस्तान में संपन्न होता है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और साथ ही आपको याद रखना कि जो बाईसवां बैठक है कहाँ पर होगा? तो उज्बेकिस्तान में बाईसवां बैठक होगा। नेक्स्ट है कि त्रिपुरा और किस राज्य ने नल के पानी का कनेक्शन प्रदान करने के लिए वार्षिक कार्य योजना प्रस्तुत की है? तो सिक्किम ने प्रस्तुत की है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस देश ने नूरा अल मतरोसी को अपनी पहली महिला अंतरिक्ष यात्री के रूप में नामित किया है? तो यू ए ई ने नामित किया है, संयुक्त अरब अमीरात ने, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सतीश कौल का निधन हो गया, वह किस पेशे से जुड़े हुए हैं? तो जो सतीश कौल हैं ये आपके अभिनेता थे। कौन थे? अभिनेता थे, तो बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है भारत के विशेष आर्थिक क्षेत्र में किस देश ने बिना अनुमति नेविगेशन ऑपरेशन कर नौवहन सुरक्षा नीति का उल्लंघन किया है? तो यूएसए के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? यूएसए के द्वारा किया गया, अमेरिका के द्वारा किया गया था, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि भारत ने किस देश के साथ एयर बबल एग्रीमेंट पर सिग्नेचर किया है? तो श्रीलंका के साथ में। फिर से देख लीजिए, भारत ने किस देश के साथ में जो है एयर बबल एग्रीमेंट पर सिग्नेचर किया है? तो श्रीलंका के साथ में किया है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है पर्यावरण, पर्यावरण स्थिति रिपोर्ट 2021 में भारत की रैंक क्या है? तो भारत की रैंक है एक सौ सत्तरवां। कौन है? एक सौ सत्तरवां रैंक है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है प्राकृतिक गैस नियामक बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो प्राकृतिक गैस नियामक बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में जो है संजय, संजय नंदन सहाय को नियुक्त किया गया है। ठीक है, संजय नंदन सहाय को जो है प्राकृतिक गैस नियामक बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। तो डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है वर्ष 2021 का रसायन विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार के लिए चुने गए वैज्ञानिक के जोड़े का आपको चयन करना है, तो चयन कर लीजिए। रसायन विज्ञान में किसे आपको नोबेल पुरस्कार दिया गया है 2021 में? तो बेंजामिन लिस्ट को दिया गया है, बेंजामिन लिस्ट और डेविड डब्ल्यू सी मैकमिलन को दिया गया है। तो एक और चार, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओलंपिक 2020 में महिला कलात्मक जिम्नास्टिक आयोजन में भारत की एकमात्र प्रतिनिधि कौन रही है? तो कौन रही है? प्रणति नायक रही है। कौन रही है? प्रणति नायक रही है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन को दोबारा देख लीजिएगा कि ओलंपिक 2020 में महिला कलात्मक जिम्नास्टिक आयोजन में भारत के एकमात्र प्रतिनिधि कौन रही है? तो प्रणति नायक रही है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस भारतीयों को अंतर्राष्ट्रीय तैराकी महासंघ ब्यूरो के सदस्य के रूप में चुना गया है? तो वीरेंद्र नानावटी को, वीरेंद्र नानावटी को। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस भारतीय ट्रांसजेंडर इंटरनेशनल ब्यूटी क्वीन ने इम्प्रेस अर्थ 2021-22 का खिताब जीता है? तो नाज जोशी ने। किसने? नाज जोशी ने। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कौन सा भारतीय फुटबॉलर दूसरा सबसे अधिक सक्रिय अंतर्राष्ट्रीय गोल स्कोरर बन गया है? तो कौन बन गया है? सुनील छेत्री बन गया। कौन? सुनील छेत्री। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोबारा देख लीजिएगा कि कौन सा भारतीय फुटबॉलर जो है दूसरा सबसे अधिक सक्रिय अंतर्राष्ट्रीय गोल स्कोरर बन गया है? कौन बन गया है? तो सुनील छेत्री बन गया है, सुनील छेत्री। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है टोक्यो ओलंपिक 2020 जिसका आयोजन 2021 में किया गया था, में नौकायन प्रतियोगिता में भाग लेने वाली भारत की प्रथम महिला खिलाड़ी निम्नलिखित में से कौन है? तो नेत्रा कुमनन है। कौन है? नेत्रा कुमनन। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोबारा देख लीजिएगा, टोक्यो ओलंपिक 2020 में नौकायन प्रतियोगिता में भाग लेने वाली भारत की प्रथम महिला खिलाड़ी निम्नलिखित में से कौन है? तो नेत्रा कुमनन है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है पीरामल फाउंडेशन के सहयोग से सुरक्षित हम सुरक्षित तुम अभियान किसने शुरू किया है? तो किसके द्वारा शुरू किया गया है? नीति आयोग के द्वारा शुरू किया गया है, नीति आयोग के द्वारा। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है भारतीय नौसेना को 24 एम एच साठ रोमियो मल्टी रोल हेलीकॉप्टर में से दो, दो का जो है पहला सेट किस देश से प्राप्त हुआ है? तो किस देश से प्राप्त हुआ है? यूएसए से मिला है। किससे? अमेरिका से मिला है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर से देख लीजिएगा कि भारतीय नौसेना को जो है चौबीस एम एच साठ रोमियो मल्टी रोल हेलीकॉप्टर में से दो का पहला जो है सेट किस देश से प्राप्त हुआ है? तो यूएसए से, जो यूएसए की सेना है उससे, मतलब यूएसए कंट्री से भारत को मिला है। ठीक है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो रोमियो मल्टी रोल हेलीकॉप्टर है कौन बनाता है? तो यूएसए बनाता है, अमेरिका बनाता है। नेक्स्ट है कि मधुबनी जिले की, मधुबनी जिले की जो है सतघरा विद्यापति जीविका महिला सहकारी समिति को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर किस मंत्रालय ने राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो इसे सम्मानित किया गया है ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा, ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा सम्मानित किया गया है। दोबारा इस क्वेश्चन को दोबारा देखिए, मधुबनी जिले की सतघरा विद्यापति जीविका महिला सहकारी समिति को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर किस मंत्रालय ने राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो ग्रामीण विकास मंत्रालय ने। तो सी इस सॉरी बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बिहार के किस जिले में बंदर बगीचा और चिड़ियाघर का निर्माण किया जाएगा? तो अररिया में। कहाँ पर? अररिया में। अच्छा क्वेश्चन है, देख लीजिए दोबारा कि बिहार के किस जिले में जो है बंदर बगीचा और चिड़ियाघर का निर्माण किया जाएगा? तो अररिया में। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है लघु बचत की श्रेणी में बिहार के तीन शीर्ष जिले में निम्नलिखित में से कौन सा जिला आपके शामिल नहीं है? तो कौन सा जिला आपके शामिल नहीं है? तो पटना, सारण, नालंदा शामिल है, जबकि बेगूसराय शामिल नहीं है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है बिहार में जल जीवन हरियाली मिशन का शुभारंभ कब किया गया? तो 2 अक्टूबर 2019 को, 2 अक्टूबर 2019 को किया गया। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है 1934 में डॉक्टर विश्वेश्वरैया ने अपने किस प्रसिद्ध शोध ग्रंथ में देश के आर्थिक विकास की 10 वर्षीय योजना प्रस्तुत की थी? तो आपको याद रखना है the planned economy of India में, the planned economy of India में, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि वैश्विक मंचों पर, वैश्विक मंचों पर भारत के नज़रियों को मजबूत आवाज़ प्रदान करने के लिए प्रसार भारती द्वारा किस नए चैनल की शुरुआत करने की घोषणा की गई है? तो डीडी इंटरनेशनल की, ठीक है, डीडी इंटरनेशनल की। अच्छा क्वेश्चन है ये। वैश्विक मंचों पर जो है भारत के नज़रिए को मजबूत आवाज़ प्रदान करने के लिए प्रसार भारती द्वारा किस नए चैनल की शुरुआत करने की घोषणा की गई है? तो डीडी इंटरनेशनल के, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस राज्य की विधानसभा ने विधान परिषद की पुनर्गठन के प्रस्ताव को पारित किया है? तो पश्चिम बंगाल ने पारित किया है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 2021 में किस चक्रवाती तूफान ने भारत के पूर्वी एवं पश्चिमी तटों पर भारी तबाही मचाई? तो इसे दोबारा देख लीजिए। 2021 में जो है किस चक्रवाती तूफान ने भारत के पूर्वी, पूर्वी एवं पश्चिमी तटों पर जो है भारी तबाही मचाई? तो इसमें आपको याद रखना है ताउते, यास, अम्फान, निसर्ग, इन सभी ने तबाही मचाया था। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक सारे के सारे सही है, ठीक है। तो सारे ने तबाही मचाया था, तो ई ऑप्शन सही हो जाएगा, एक से अधिक, ठीक है। साथ ही आपको याद रखना है कि जो ताउते, ताउते कहाँ पर आता है? तो अरब सागर में आता है। कहाँ पर आता है? पश्चिम में आता है, अरब सागर में आता है, ठीक है। नेक्स्ट है मई 2021 में राज्यसभा के रिक्त सीटों के लिए किनको मनोनीत किया गया? तो महेश जेठमलानी और स्वप्न दास गुप्ता को। तो एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा, तो ई ऑप्शन आपके सही हो जाएगा, ठीक है। जो हम लोग पुराना वीडियो बनाए थे उसमें हम राम जेठमलानी बोल दिए थे, वो गलत बोल दिए थे, ठीक है। क्या होगा? महेश जेठमलानी, राम जेठमलानी तो आपके वकील थे, आपको पता भी होगा। महेश जेठमलानी और स्वप्न दास गुप्ता होगा, तो ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए जो वीडियो बनाया जा रहा है, जो उसको जिसको आप देख रहे हैं, ये पूरी तरीके से फ्रेश तरीके से नया बनाया गया है, ठीक है। नेक्स्ट है कि अखिल भारतीय उच्च अखिल भारतीय उच्च शिक्षा सर्वेक्षण 2019-20 के अनुसार वर्ष 2019-20 में उच्च शिक्षा में सकल नामांकन अनुपात क्या है? तो 27.1% है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत तथा किस देश ने द्विपक्षीय व्यावसायिक संबंधों को मजबूत प्रदान करने के लिए 10 वर्षीय रोडमैप का अनावरण किया है? तो इसमें आपको याद रखना है भारत और यूनाइटेड किंगडम ने, भारत और यूनाइटेड किंगडम ने, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक अच्छा क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है, ठीक है, इसे मार्क कीजिएगा।
नेक्स्ट है कि भारत में पर्यावरण संबंधी मामलों की सुनवाई के लिए एक पृथक राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण का गठन कब किया गया? तो 2010 में किया गया। कब किया गया? 2010 में किया गया। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत एवं यूरोपीय संघ का सोलहवां शिखर सम्मेलन किस देश की अध्यक्षता में 8 मई 2021 को संपन्न होता है? तो पुर्तगाल की अध्यक्षता में, ठीक है, पुर्तगाल की अध्यक्षता में। इस क्वेश्चन को दोबारा देख लीजिएगा कि भारत तथा यूरोपीय संघ का सोलहवां शिखर सम्मेलन किस देश की अध्यक्षता में जो है 8 मई 2021 को संपन्न होता है? तो पुर्तगाल की अध्यक्षता में। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस बैंक ने जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए हरित और हरित और सतत जमा की शुरुआत की है? ग्रीन एंड सस्टेनेबल डिपॉजिट की शुरुआत की है, तो किसके द्वारा की गई है? H D F C bank के द्वारा। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस देश के विदेश मंत्री अब्दुल्ला शाहिद को संयुक्त राष्ट्र महासभा के छिहत्तरवें सत्र का अध्यक्ष चुना गया है? तो मालदीव के। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री एवं रक्षा मंत्री को वहाँ की सेना के द्वारा हिरासत में लिया गया तथा सत्ता पर सेना ने आधिपत्य कर लिया? तो कहाँ पर, कहाँ पर कर लेता है? माली में। कहाँ पर? माली में। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। माली आपके एक अफ्रीकी कंट्री है। नेक्स्ट है कि किस देश की सरकार ने देश के प्रत्येक दंपति को तीन बच्चे को जन्म देने की अनुमति दे दी है? तो चीन के द्वारा ये अनुमति दे दिया गया था। शुरुआत में एक था, उसके बाद दो हुआ, अब तीन हो गया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि चीन का मार्स रोवर चौदह मई चौदह मई 2021 को मंगल ग्रह पर सफलतापूर्वक उतरा। इस मार्स रोवर का क्या नाम है? तो झुरोंग नाम है। क्या नाम है? झुरोंग। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो परसिवरेंस रोवर है किसका है? तो नासा का है। नेक्स्ट है कि भारत सरकार ने किस देश में अड्डू शहर में एक नया वाणिज्यिक दूतावास खोलने का निर्णय लिया है? तो मालदीव में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। विश्व बैंक की वर्ष 2021 की रिपोर्ट के अनुसार विदेशों से संप्रेषित धन की प्राप्तियों में कौन सा देश शीर्ष स्थान पर रहा है? तो रेमिटेंस, जो रेमिटेंस प्राप्त करने के मामले में पहला स्थान पर कौन सा देश रहा है? तो अपना देश भारत रहा है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत में 2020-21 में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश अंतर्प्रवाह में सर्वाधिक 29% योगदान किस देश का है? तो सिंगापुर का है। किसका है? सिंगापुर का है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और सेकंड, जो सेकंड योगदान किसका है? तेईस परसेंट, तो किसका है? अमेरिका का है। और नौ परसेंट किसका है? तो मॉरिशस का है।
नेक्स्ट है भारत एवं ऑस्ट्रेलिया के मध्य टू प्लस टू वार्ता का आयोजन निम्नलिखित में से किस स्थान पर किया गया? तो नई दिल्ली में किया गया। कहाँ पर? नई दिल्ली में किया गया। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जून 2021 को आरबीआई के द्वारा वित्तीय वर्ष 2021-22 में जीडीपी में कितना प्रतिशत वृद्धि दर रहने का अनुमान लगाया है? तो साढ़े नौ परसेंट रहने का अनुमान लगाया है आरबीआई ने। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है स्ट्रेट रेजोल्यूशन फ्रेमवर्क टू जीरो के तहत ऋण लेने वालों के लिए ऋण सीमा को जो है 25 करोड़ से बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? तो 25 करोड़ से बढ़ाकर 50 करोड़ कर दिया गया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन को दोबारा देखिएगा कि स्ट्रेस रेजोल्यूशन फ्रेमवर्क टू जीरो के तहत ऋण लेने वालों के लिए ऋण सीमा को जो है 25 करोड़ से बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? तो 50 करोड़ कर दिया गया है। नेक्स्ट है मंदी की मौजूदा स्थिति को देखते हुए बड़ी मात्रा में सिक्योरिटीज़ के क्रय की GSEP government securities acquisition programme RBI की योजना है, जिससे जिससे क्या होगा? तो बैंकों के पास तरलता में वृद्धि होगी तथा अधिक ऋण दे सकेंगे बैंक। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि विकास बैंकिंग, बीमा बैंकिंग और वाणिज्यिक बैंकिंग के कार्य का समन्वय कौन सा बैंकिंग कहलाता है? तो कौन सा बैंकिंग कहलाता है? यूनिवर्सल बैंकिंग कहलाता है, यूनिवर्सल बैंकिंग कहलाता है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अगस्त 2021 में पुणे स्थित सेना खेल संस्थान का नाम बदल के क्या रखा गया है? तो नीरज चोपड़ा स्टेडियम कर दिया गया है, नीरज चोपड़ा स्टेडियम कर दिया गया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन की शुरुआत निम्नलिखित में से कब हुई? तो आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन की शुरुआत जो है कब होती है? तो 27 सितंबर 2021 को होती है, 27 सितंबर 2021 को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के जो नए अध्यक्ष बने हैं न्यायमूर्ति अरुण कुमार मिश्रा बने हैं, न्यायमूर्ति अरुण कुमार मिश्रा बने हैं। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय एनी पुरस्कार जिसे एनर्जी फ्रंटियर पुरस्कार के नाम से जाना जाता है, मई 2021 में किसे प्रदान करने की घोषणा की गई है? तो किसे प्रदान करने की घोषणा की गई है? सी एन आर राव को। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि पर्यावरणविद सुंदरलाल बहुगुणा जिनका निधन जो है 21 मई 2021 को 21 मई 2021 को हो गया, किस आंदोलन से संबंधित है? तो चिपको आंदोलन से इनका संबंध है, चिपको आंदोलन से इनका संबंध है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से साधन निर्धारण के तत्व कौन है? तो ये आपके ये हमें देखना है, हमें देखना है यहाँ से।
क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में किस विश्वविद्यालय ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2022 में जो है किस स्थान को पहला, किस जो किस विश्वविद्यालय को जो है पहला स्थान मिला है? तो इसमें आपको याद रखना है पहला स्थान मिला है मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी को, टेक्नोलॉजी को, ठीक है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर से बोलते हैं मैसाचु मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी को पहला स्थान मिला है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये कहाँ का यूनिवर्सिटी है? तो यूएसए का है। कहाँ के? यूएसए का आपकी यूनिवर्सिटी है, ठीक है। नेक्स्ट है कि उदयपुर विज्ञान केंद्र का उद्घाटन निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में किया गया है? तो त्रिपुरा में किया गया। कहाँ पर? त्रिपुरा में किया गया है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस राज्य के राज्यपाल ने निजी क्षेत्र की 75% नौकरियों को स्थानीय लोगों के लिए आरक्षित करने के लिए विधेयक को मंजूरी दे दी है? तो हरियाणा, हरियाणा की एक जो आपके विधेयक है उसकी मंजूरी दे दी है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है व्हाट्सएप, व्हाट्सएप बैंकिंग सेवा शुरू करने के लिए किस बैंक ने व्हाट्सएप के साथ करार किया है? तो एक्सिस बैंक ने। किस बैंक ने? एक्सिस बैंक ने, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि खेलो इंडिया विंटर नेशनल गेम्स के दूसरे संस्करण में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने पदक तालिका में शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो जम्मू कश्मीर आपके शीर्ष स्थान हासिल किया है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में इसका आयोजन किया गया था। नेक्स्ट है कि विश्व बैंक ने एमएसएमई के लिए भारत में रूफटॉप, रूफटॉप सोलर प्रोग्राम को बढ़ावा देने के लिए क्रेडिट गारंटी योजना शुरू करने की योजना बनाई। इस योजना का मूल्य क्या होगा? तो इस योजना का जो मूल्य है 100 मिलियन है। कितना है? 100 मिलियन डॉलर है। 100 मिलियन डॉलर है। 100 मिलियन डॉलर है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 में मिलियन प्लस श्रेणी में कौन सा शहर जो है पहला स्थान पर उभरा है? दोबारा देख लीजिएगा कि ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 में मतलब कि 10 लाख से अधिक श्रेणी में जो है कौन सा शहर शीर्ष शहर के रूप में उभरा है? तो बेंगलुरु उभरा है, बेंगलुरु, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि खेल मंत्रालय ने 10 साल बाद किस महासंघ को मान्यता दी है? तो जीएफआई को, जीएफआई को मान्यता दी है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। GFI gymnastic federation of India को, फिर से बोलते हैं जिम्नास्टिक फेडरेशन ऑफ इंडिया को, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि संविधान सभा के लिए संवैधानिक सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? तो किसे नियुक्त किया गया था? तो सर बी एन राव को, सर बी एन राव को। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि स्टारशिप प्रोटोटाइप रॉकेट एस एन टेन को किस संगठन द्वारा सफलतापूर्वक लॉन्च और परीक्षण किया गया है? तो किसके द्वारा? स्पेस एक्स के द्वारा, स्पेस एक्स के द्वारा। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो स्पेस एक्स है किसकी कंपनी है? तो एलन मस्क की प्राइवेट कंपनी है। नेक्स्ट है भारत का भारत का पहला मशीन टूल पार्क किस राज्य में खोला जाएगा? तो कर्नाटक में खोला जाएगा। भारत का पहला जो है मशीन टूल पार्क कहाँ कहाँ पर खोला जाएगा, किस राज्य में खोला जाएगा? तो कर्नाटक राज्य में खोला जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट है कि ब्रह्मोस मिसाइल खरीदने के लिए किस देश ने रक्षा सामग्री और उपकरणों की खरीद समझौते पर सिग्नेचर किया है? तो फिलीपींस ने किया है, तो भी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि यू एन जी ए द्वारा भारत द्वारा प्रस्तावित अंतर्राष्ट्रीय बाजार वर्ष के रूप में मनाने के लिए किस वर्ष को अपनाया गया है? तो 2023 को अपनाया गया है, 2023 को अपनाया गया है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस राज्य सरकार ने युवाओं को मुफ्त कौशल प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए आईबीएम के साथ सहयोग किया है? तो गोवा ने किया है। किसके साथ? गोवा ने किया है आईबीएम के साथ में सहयोग। दोबारा देख लीजिएगा इस क्वेश्चन को कि किस राज्य सरकार ने युवाओं को मुफ्त कौशल प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए जो है आईबीएम के साथ सहयोग किया है? तो गोवा ने किया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किसने दक्षिण एशियाई डिजिटल मीडिया पुरस्कारों में वर्ष 2020 का चैंपियन प्रकाशन जीता है? तो किसके द्वारा जीता गया है? जीता गया है द हिंदू ग्रुप के द्वारा, द हिंदू ग्रुप के द्वारा। ये अच्छा क्वेश्चन है, दोबारा देख लीजिएगा। निम्नलिखित में से किसने जो है दक्षिण एशियाई डिजिटल मीडिया पुरस्कारों में से दक्षिण मीडिया पुरस्कारों में वर्ष 2020 का चैंपियन प्रकाशन, ठीक है, चैंपियन प्रकाशन जीता है? तो द हिंदू ग्रुप ने जीता है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत में अधिकांश आभूषण बनाने के लिए 22 कैरेट का उपयोग होता है, इसमें दो कैरेट किस धातु को मिलाया जाता है? तो तांबा को मिलाया जाता है दो कैरेट। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भूमि अभिलेख डिजिटलीकरण सूचकांक 2021 की सूची में पहले तीन राज्यों में पहले तीन राज्यों में से कौन सा है? तो देख लीजिए, मध्य प्रदेश है, पश्चिम बंगाल है और उड़ीसा है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोबारा देख लीजिएगा, भूमि, ध्यान रखिएगा, भूमि अभिलेख डिजिटलीकरण सूचकांक 2021 की सूची में जो है पहले तीन राज्यों में कौन सा राज्य है? तो पहले सबसे अधिक मध्य प्रदेश, उसके बाद पश्चिम बंगाल, उसके बाद उड़ीसा। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार ने भारत तिब्बत चीन भारत तिब्बत चीन सीमा क्षेत्रों में तीन आदर्श गांवों को विकसित करने का निर्णय लिया है? तो अरुणाचल प्रदेश ने। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस बैंक ने किस बैंक ने जो है रुपये सॉफ्ट पी ओ एस रुपये सॉफ्ट पी ओ एस लॉन्च करने के लिए भारत में डिजिटल भुगतान के लिए भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम और अम्ब्रेला इकाई के साथ भागीदारी की है? तो आपको याद रखना है एस बी आई भुगतान ने एस बी आई भुगतान ने किया है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत के आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 का विषय या थीम क्या है? तो इसका थीम क्या है? तो जीवन एवं आजीविका की सुरक्षा है, जीवन एवं आजीविका की। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सॉलिड फ्यूल डक्टेड रैमजेट तकनीक का सफल उड़ान परीक्षण किया है, तो किसके द्वारा किया गया है? डीआरडीओ के द्वारा किया गया है। किसके द्वारा? डीआरडीओ के द्वारा किया गया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। डीआरडीओ का फुल फॉर्म क्या होता है? तो रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन इसका फुल फॉर्म होता है। भारत ने किस तारीख को चबाहार दिवस मनाया है? तो 4 मार्च को चबाहार दिवस मनाया है, 4 मार्च को। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चबाहार पोर्ट जो है किस देश में स्थित है? तो ईरान में चबाहार पोर्ट है। कौन डेवलप कर रहा है? तो भारत देश इसे डेवलप कर रहा है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में एक ओवर में छः छक्के लगाने वाले तीसरे क्रिकेटर कौन बन गए हैं? तो किरान पोलार्ड बन गए। कौन बन गए? किरान पोलार्ड बन गए हैं। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और जो किरण पोलार्ड हैं कहाँ के हैं? तो वेस्ट इंडीज के हैं। कहाँ के हैं? वेस्ट इंडीज के हैं, ठीक है। नेक्स्ट है C S I R N I O ने नब्बे दिवसीय वैज्ञानिक क्रूज मिशन कहाँ शुरू किया है? तो वैज्ञानिक क्रूज मिशन कहाँ पर शुरू किया है? हिंद महासागर में शुरू किया है। कहाँ पर? हिंद महासागर में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, दुनिया का पहला प्लेटिपस प्लेटिपस अभ्यारण्य कौन सा देश बना रहा है? तो ऑस्ट्रेलिया बना रहा है। कौन सा? बत्तख, ठीक है। बत्तख अभ्यारण्य कौन सा देश बना रहा है? तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसे आप लोग चेक कीजिएगा, इसका मतलब बत्तख ही होना चाहिए, ठीक है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि उस रोबोटिक हेलीकॉप्टर का नाम क्या है जिसे नासा के परसिवरेंस रोवर द्वारा संचालित किया गया है? तो उसका नाम क्या है? तो इंजीन्यूटी उसका नाम है, इंजीन्यूटी उसका नाम है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी की पहली विश्व टेस्ट चैंपियनशिप के खिताब भारत को हराकर किस देश ने जीता है? तो न्यूजीलैंड ने जीता है भारत को हराकर, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत के किस पड़ोसी राष्ट्र में एक फरवरी 2021 को वहाँ की सेना ने लोकतांत्रिक सरकार को निलंबित कर स्वयं सत्ता संभाला है? तो तख्ता पलट कहाँ पर हो गया है? तो म्यांमार में हो गया है एक फरवरी 2021 को। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नीचे आइए, ये कौन सा है? हाँ, एक क्वेश्चन ये है, इसे भी देख लीजिए। निम्नलिखित में से किसका संबंध जो है किसान आंदोलन से नहीं रहा है? तो किसका संबंध जो है किसान आंदोलन से नहीं है? तो इन सभी जो आपके जो दिया गया नील आंदोलन, रामोसी विद्रोह, पावना विद्रोह, बारदोली सत्याग्रह, सारे के सारे आपके किसान आंदोलन से इसका संबंध है। तो एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा, मतलब इनमें से कोई नहीं, सारे के सारे सही हैं, ठीक है। उसके बाद है कि किस महिला खिलाड़ी ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में जो है दस हज़ार रन बनाकर पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बन गई हैं, उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है मिताली राज नाम है, ठीक है, मिताली राज उनका नाम है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है, फिर आगे अगला करंट अफेयर, 2019 का दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिया गया है, तो किसे दिया गया है? तो रजनीकांत को दिया गया, ठीक है, रजनीकांत को दिया गया है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि वर्ष 2020 के लिए गांधी शांति पुरस्कार किसे दिया गया है? तो वर्ष 2020 के लिए जो है गांधी शांति पुरस्कार जो है किसे दिया गया है? शेख मुजीबुर रहमान को दिया गया है, शेख मुजीबुर रहमान को। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये बांग्लादेश के हैं, ठीक है, बांग्लादेश के थे, अब है नहीं, इनका डेथ हो चुका है। ऑस्ट्रेलियाई ओपन 2021 का पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो ऑस्ट्रेलियाई ओपन 2021 पुरुष एकल का खिताब किसके द्वारा जीता गया है? तो नोवाक जोकोविच के द्वारा जीता गया है, नोवाक जोकोविच के द्वारा जीता गया है। साथ ही आपको याद रखना है कि अगर आपसे पूछेगा कि यूएसए मतलब अमेरिका ओपन 2021 का खिताब किसके द्वारा जीता गया है, तो डेनियल मेदवेदेव के द्वारा जीता गया है। ये कहाँ के हैं? ये रूस के हैं। जबकि नोवाक जोकोविच कहाँ के हैं? तो सर्बिया के। इसे नोट कीजिएगा, पूछा जाता आपसे एग्जाम में, ठीक है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। साथ ही आपको याद रखना है कि ऑस्ट्रेलियाई ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलियाई ओपन 2021 का महिला एकल का खिताब किसके द्वारा जीता गया था? तो नोवा महिला महिला एकल का खिताब किसके द्वारा जीता गया था? तो नोमी ओसाका के द्वारा जीता गया था। नोमी ओसाका कहाँ की हैं? तो जापान की हैं, ठीक है।
नेक्स्ट है कि ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2021 की अध्यक्षता किसने की है? तो भारत के द्वारा किया गया है और नरेंद्र मोदी इसकी अध्यक्षता करते हैं, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट 2024 में ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? तो पेरिस में होगा। और 2028 में कहाँ पर होगा? लॉस एंजल्स में होगा। और 2032 में कहाँ पर होगा? तो आपको याद रखना है ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में होगा। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि वर्तमान में संयुक्त राज्य वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र में भारत का अस्थायी प्रतिनिधि कौन है? अच्छा क्वेश्चन है। तो टी एस त्रिमूर्ति हैं। कौन है? टी एस त्रिमूर्ति हैं। ये लगातार चर्चा में रहते हैं, इनके बारे में याद रखिएगा कि वर्तमान में जो है संयुक्त राष्ट्र में भारत का अस्थायी प्रतिनिधि कौन है? तो टी एस त्रिमूर्ति हैं। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि टोक्यो में कितनी बार ग्रीष्मकालीन ओलंपिक का आयोजन किया गया है? तो दो बार किया गया है। कितनी बार? दो बार किया गया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक बार कब किया गया था? तो उन्नीस सौ चौंसठ में। इस बार किया गया 2021 में। इसे होना था 2020 में, लेकिन इसका आयोजन किया गया 2021 में कोरोना के कारण। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस राज्य ने ई पंचायत पुरस्कार 2021 जीता है? तो उत्तर प्रदेश ने जीता है, उत्तर प्रदेश ने। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए थोड़ा हम धीरे इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि अभी एक बज रहा है, ठीक है, रात का एक बज रहा है। ज़्यादा जोर से बोलेंगे तो आसपास वाला बोलेगा क्या कर रहा है यार। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि दिसंबर 2019 में दिसंबर 2019 में जारी भारत में वनों की स्थिति रिपोर्ट के अनुसार भारत का कितना प्रतिशत भाग जो है वन क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो इक्कीस पॉइंट छः सात परसेंट आता है। कितना? इक्कीस पॉइंट छः सात परसेंट आता है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के अंतर्गत बिहार में स्नातक पास करने वाली लड़कियों को कितनी राशि प्रदान की जाएगी? तो पचास हज़ार रुपया। कितना? पचास हज़ार रुपया। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि वर्तमान में भारतीय रिजर्व बैंक का गवर्नर कौन है? वर्तमान में जो है भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास हैं, शक्तिकांत दास हैं। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 2021 विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत का स्थान क्या है? तो एक सौ बयालीसवां है, एक सौ बयालीसवां है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कितने देशों में? 180 देशों में एक सौ बयालीसवां है, ठीक है। और किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा जारी किया जाता है। रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा जारी किया जाता है, बॉर्डर्स के द्वारा जारी किया जाता है।
नेक्स्ट 2021 का अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस का विषय क्या है? 2021 का जो है अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस का विषय क्या है? तो forest restoration, forest restoration a path to recovery and wellbeing है, ठीक है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बिहार राज्य में वर्ष 2020-21 के दौरान आर्थिक विकास दर क्या थी? तो साढ़े दस परसेंट थी। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है सामिया सुलुहु हसन वर्ष 2021 में किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है? तो तंजानिया की। कहाँ की? तंजानिया की पहली राष्ट्रपति कौन बनी है? तो सामिया सुलुहु हसन बनी है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। वर्ष 2020 का साहित्य अकादमी पुरस्कार हिंदी भाषा के क्षेत्र में किसे दिया गया है? अच्छा क्वेश्चन है। वर्ष 2020 का साहित्य अकादमी पुरस्कार हिंदी भाषा के क्षेत्र में किसे दिया गया है? तो अनामिका को दिया गया। किसे दिया गया? अनामिका को दिया गया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और अंग्रेजी भाषा के लिए अरुंधति सुब्रमण्यम को दिया गया है। अरुंधति सुब्रमण्यम को दिया गया है। और जो हिंदी में दिया गया है किस लिए दिया गया है? तो किस कविता के लिए? तो टोकरी में दिंगत थेरी गाथा 2014 के लिए। नेक्स्ट है कि बिहार के किन शहरों को पूर्ण रूप से हरित ऊर्जा कुशल शहर बनाया जाएगा? ऐसा करने वाले बिहार के बिहार देश का पहला राज्य बन जाएगा। ये अच्छा क्वेश्चन है, इसे दोबारा देखिए। क्या क्वेश्चन पूछ रहा है कि बिहार के किन शहरों को पूर्ण रूप से हरित ऊर्जा कुशल शहर बनाया जाएगा? ऐसा करने वाला बिहार देश का पहला राज्य बन जाएगा। तो किन शहर को जो है हरित हरित ऊर्जा कुशल बनाया जाएगा? तो इसमें आपको याद रखना है, एक है बोध गया, दूसरा है राजगीर। तो एक से अधिक आपके सही ऑप्शन हो जाएंगे, तो ई ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट है बिहार का दूसरा चिड़ियाघर किस जिले में बनाया जाएगा? अच्छा क्वेश्चन है। बिहार का दूसरा चिड़ियाघर किस जिले में बनाया जाएगा? तो अररिया में। कहाँ पर? अररिया में। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद है कि एथेनॉल उत्पादन नीति बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो बिहार बना है। कौन बना है? बिहार बना है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है नीति आयोग के 112 जिलों के आकांक्षी जिला कार्यक्रम में बिहार का कौन सा जिला देश में अव्वल रहा है? तो नवादा रहा है। कौन रहा है? नवादा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोबारा देखिए कि नीति आयोग के 112 जिलों के आकांक्षी जिला कार्यक्रम में बिहार का कौन सा जिला जो है देश में अव्वल रहा है? तो नवादा डिस्ट्रिक्ट आपके अव्वल रहा है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2021 के अनुसार 10 लाख से कम जनसंख्या वाले शहरों में सबसे आखिरी पायदान पर कौन रहा है? तो 10 लाख से कम जनसंख्या वाले शहरों में जो सबसे आखिरी स्थान पर मुजफ्फरपुर रहा है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो बिहार शरीफ है इसे कौन सा स्थान मिला है? तो इसे अट्ठाईसवां स्थान मिला है। भागलपुर को कौन सा स्थान मिला है? तो तीसवां स्थान मिला है। साथ ही आपको याद रखना है कि 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में जो है पटना को कौन सा स्थान मिला है? तो पटना को जो है तैंतीसवां स्थान मिला है। ठीक है, इतना आपको याद रखना है। टोक्यो पैरा ओलंपिक 2020 में पहली बार भाग लेने वाले देशों की संख्या कितनी है? तो पाँच है। कितनी है? पाँच है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कौन कौन देश है? तो भूटान है, मालदीव है, सेंट विसेंट है, पराग्वे है और एक और देश है ग्रेनाडिनेस है। ठीक है, ग्रेनाडिनेस। नेक्स्ट है कि हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति को लोकसभा के महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? तो उत्पल कुमार सिंह को। किसे? उत्पल कुमार सिंह को नियुक्त किया गया है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और किसका स्थान ये लेंगे? तो स्नेहलता श्रीवास्तव की जगह लेंगे। नेक्स्ट है कि बिहार के किस जिले में Dagmara multipurpose hydro power project बहुउद्देशीय पनबिजली परियोजना लगाई जाएगी? तो सुपौल में। कहाँ पर? सुपौल में। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कितने मेगावाट का रहेगा? तो 130 मेगावाट क्षमता का रहेगा। ठीक है, और इसका निर्माण किसके द्वारा किया जा रहा है? तो एन एच पी सी के द्वारा, एन एच पी सी के द्वारा इसका निर्माण किया जा रहा है। नेक्स्ट है सिक्सटी सेवन में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे दिया गया है? तो सर्वश्रेष्ठ जो अभिनेता का पुरस्कार दिया गया है यह दिया गया है मनोज बाजपेयी और धनुष को। किसे दिया गया है? मनोज बाजपेयी किस मूवी के लिए? भोसले के लिए। और धनुष जो है इसको, इनको किस लिए? तो असुरन मूवी के लिए, असुरन मूवी के लिए। तो एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो जो ई ऑप्शन है सही हो जाएगा। ठीक है, ई ऑप्शन आपके सही हो जाएगा। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री कौन है? तो कंगना रनौत है। कौन है? कंगना रनौत है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है चौबीसवें मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन बने हैं? ध्यान से यहाँ पर देखिएगा, चौबीसवें मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन बने हैं? तो सुशील चंद्रा बने हैं। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और आपको याद रखना है कि तेईसवें मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे? तो सुशील अरोड़ा थे। ये बहुत कन्फ्यूजन वाला सवाल है। ठीक है, तो फिर से देखिए, चौबीसवें मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? तो सुशील चंद्रा हैं। ठीक है, जबकि तेईसवें कौन थे? तो सुशील अरोड़ा थे। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है, दुनिया का पहला ऊर्जा द्वीप किस देश में स्थापित किया जा रहा है? तो डेनमार्क में स्थापित किया जा रहा है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि देश का पहला आंधी तूफान अनुसंधान परीक्षण केंद्र किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो उड़ीसा में स्थापित किया जाएगा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि नागोजी नागोजी ओकोनो इवेला किस संगठन की पहली महिला महानिदेशक बनी है? तो विश्व व्यापार संगठन की, विश्व व्यापार संगठन की बनी है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, वैश्विक लोकतंत्र सूचकांक किस संगठन द्वारा जारी किया जाता है? तो द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोबारा देख लीजिए, वैश्विक लोकतंत्र सूचकांक किस संगठन द्वारा जारी किया जाता है? तो द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस देश ने अपने पहले अंतरिक्ष यान होप मार्स मिशन को मंगल ग्रह पर सफलतापूर्वक पहुंचा दिया है? तो किसके द्वारा? संयुक्त अरब अमीरात के द्वारा। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि केंद्र सरकार ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के लिए कितनी राशि आवंटित की है? तो सोलह हज़ार करोड़ रुपये अब के आवंटित किए, सोलह हज़ार करोड़ रुपये आवंटित किए। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस देश ने 2021 में होने वाले विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन की मेजबानी की है? तो भारत ने। किसने? भारत ने। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत की पहली भूतापीय ऊर्जा परियोजना का निर्माण कहाँ किया जाएगा? तो लद्दाख में किया जाएगा। कहाँ पर? लद्दाख में। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत सरकार ने किस देश के साथ सहतूत बांध निर्माण के लिए समझौता किया है? तो अफगानिस्तान के साथ में किया है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जब समझौता किया था उस समय लोकतंत्र की सरकार थी अफगानिस्तान में, लेकिन अब जो आपको पता है कि तालिबान का अधिकार हो चुका है पूरे अफगानिस्तान पर। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस राज्य की सरकार ने शिशु मृत्यु दर कम करने के लिए सास अभियान शुरू किया है? तो किसके द्वारा शुरू किया गया है? मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ ऊर्जा संयंत्र किस राज्य के रामगुंडम में स्थापित किया जाएगा? तो तेलंगाना में स्थापित किया जाएगा, तेलंगाना के रामगुंडम में। तो सी इसका राइट आंसर होगा। कितने मेगावाट का होगा? तो 100 मेगावाट का होगा। कितने? 100 मेगावाट का होगा, ठीक है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है, किस बीमा प्रदाता ने 100% प्रीमियम रिटर्न प्रदान करने वाली भारत की पहली policy active health policy launch की है? तो ये लॉन्च की है Aditya Birla health insurance company limited ने, ठीक है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बाईसवें कॉमनवेल्थ टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2021 की मेजबान शहर कौन होगा? तो मेजबान जो शहर होगा पंचकूला होगा, पंचकूला हरियाणा। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि दुनिया के सबसे ऊंचे रेलवे ब्रिज का निर्माण किस नदी पर किया गया है? तो चेनाब नदी पर किया गया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि कोवैक्स योजना के माध्यम से मुफ्त कोविड उन्नीस टीके प्राप्त करने वाला पहला देश कौन सा देश बन गया है? तो घाना बन गया है। कौन बन गया है? घाना बन गया है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोबारा देख लीजिए, कोवैक्स योजना के माध्यम से मुफ्त कोविड उन्नीस टीके प्राप्त करने वाला पहला देश कौन सा देश बन गया है? तो घाना बन गया है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस देश ने 530 मिलियन नेपाली रुपये की लागत से अपने 25 स्वास्थ्य चौकियों के पुनर्निर्माण के लिए नेपाल के साथ चार समझौते ज्ञापनों पर सिग्नेचर किया है? तो कौन किया है? भारत किया है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने किस राज्य में एक बौद्ध मठ की खोज की है? तो झारखंड में। कहाँ पर? झारखंड में। अच्छा क्वेश्चन, इसे नोट कीजिएगा कि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने किस राज्य में एक बौद्ध मठ की खोज की है? तो झारखंड में की है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बिहार राज्य विधि आयोग के अध्यक्ष अध्यक्ष पर किसे नियुक्त किया गया है? तो फिर से देख लीजिए, बिहार राज्य विधि आयोग के अध्यक्ष कीजिएगा पद पर पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो न्यायमूर्ति अंजना मिश्रा को, न्यायमूर्ति अंजना मिश्रा को जो है बिहार राज्य विधि आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि विश्व बैंक ने किस भारतीय राज्य में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के लिए एक ऋण परियोजना पर सिग्नेचर किया है? तो नागालैंड ने। दोबारा देख लीजिए कि विश्व बैंक ने जो है किस भारतीय राज्य में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के लिए एक ऋण परियोजना पर सिग्नेचर किया है? तो नागालैंड के साथ में किया है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि सीसीआई के दक्षिण क्षेत्रीय कार्यालय का उद्घाटन उद्घाटन वित्त मंत्री ने किस शहर में किया है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है।
सीसीआई के दक्षिण क्षेत्रीय कार्यालय का उद्घाटन वित्त मंत्री ने किस शहर में किया है? तो चेन्नई में किया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सीसीआई इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग। क्या होता है? भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के दक्षिणी क्षेत्रीय कार्यालय का उद्घाटन किस उद्घाटन वित्त मंत्री ने किस शहर में किया है? तो चेन्नई में किया है। नेक्स्ट है, आर्थिक सर्वेक्षण 2021 के अनुसार किस राज्य में सबसे अधिक विदेशी पर्यटक पहुंचते हैं? तो कहां पर पहुंचते हैं? तो तमिलनाडु में सबसे अधिक पहुंचते हैं, तमिलनाडु में। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 2011 की जनगणना के अनुसार देश की जनसंख्या का लगभग 16% हिस्सा किस राज्य में निवास करते हैं? तो उत्तर प्रदेश में निवास करते हैं, उत्तर प्रदेश में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कोरोना पीड़ितों में ऑक्सीजन की कमी को दूर करने वाली दवा टू डी ऑक्सी डी ग्लूकोज का निर्माण किस संगठन ने किया है? तो डीआरडीओ ने किया है। किसने किया है? डीआरडीओ ने किया है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि एशिया के सबसे बड़े पशु उद्यान का उद्घाटन किस भारतीय राज्य में किया गया है? तो तमिलनाडु राज्य में किया गया है। नेक्स्ट है कि किस राज्य ने वतन प्रेम नामक योजना को शुरू किया है? तो वतन प्रेम नामक योजना जो है गुजरात सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में चलाए गए ऑपरेशन देवी शक्ति का संबंध भारत सरकार के किस मंत्रालय से है? अच्छा क्वेश्चन है, इसे नोट कीजिएगा। तो भारत सरकार के विदेश मंत्रालय से है, ठीक है, भारत सरकार के विदेश मंत्रालय से है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो भारत के नागरिक आपके अफगानिस्तान में फंस जाते हैं तो उनको निकालने के लिए ऑपरेशन देवी शक्ति चलाया जाता है। नेक्स्ट है कि आर्कटिक क्षेत्र की जलवायु और पर्यावरण की निगरानी के लिए के लिए देश द्वारा नया उपग्रह देश द्वारा जो है नया उपग्रह आर्कटिका एम लॉन्च किया गया है। किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो रूस के द्वारा लॉन्च किया गया है, रूस के द्वारा लॉन्च किया गया है। दोबारा देख लीजिएगा कि आर्कटिक क्षेत्र की जलवायु और पर्यावरण की निगरानी के लिए किस देश द्वारा नया उपग्रह आर्कटिका एम लॉन्च किया गया है? तो रूस के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सीबीआई के नए निर्देशक के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो सुबोध कुमार जायसवाल को नियुक्त किया गया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस भारतीय वैज्ञानिक को एनी अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा की गई है? तो professor C N R Rao को। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि आईएएफ टीम किस देश की वायुसेना की सत्तरवीं वर्षगांठ समारोह में शामिल हुई? तो श्रीलंका की। किसकी? श्रीलंका की। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने बसों के लिए संपर्क रहित टिकट सेवा के लिए एक मोबाइल ऐप को मोबाइल एक चार्टर लॉन्च किया है? तो दोबारा देखिएगा, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेशों ने बसों के लिए संपर्क रहित टिकट सेवा के लिए एक मोबाइल ऐप या चार्टर लॉन्च किया गया है? तो दिल्ली के द्वारा लॉन्च किया गया है, ठीक है, दिल्ली के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, दिल्ली राज्य के द्वारा लॉन्च किया गया है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत के वर्तमान महान्यायवादी को जून 2022 तक एक वर्ष के लिए जो है सेवा विस्तार दिया गया है। तो वर्तमान में भारत के महान्यायवादी कौन है? तो के के वेणुगोपाल हैं, के के वेणुगोपाल हैं। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि स्टीफन स्टीफन लोफबेन ने किस देश के प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है? तो स्वीडन के प्रधानमंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस सोशल मीडिया ने भारत के लिए नए शिकायत अधिकारी के रूप में जेरेमी जेरेमी केसल की नियुक्ति की घोषणा की है? तो ट्विटर के, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना कि वर्तमान में जो है, वर्तमान में ट्विटर के भारत में शिकायत अधिकारी कौन है? तो विनय प्रकाश है। कौन है? विनय प्रकाश से नोट कीजिएगा, आपसे पूछा जाएगा, ठीक है, विनय प्रकाश है। साथ ही आपको याद रखना कि स्फूर्ति प्रिया जो है किसके शिकायत अधिकारी हैं? तो फेसबुक की, जबकि परेश बी लाल जो है व्हाट्सएप के शिकायत अधिकारी हैं, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में कोविड उन्नीस के शत प्रतिशत टीकाकरण का लक्ष्य प्राप्त करने वाला शहर कौन बना है? तो भुवनेश्वर बन गया। कौन बन गया? भुवनेश्वर। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि fiercely female fiercely fiercely female the Dutee Chand story नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो कौन है? संदीप मिश्रा हैं। दोबारा देखिएगा कि fiercely female the Dutee Chand story नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो संदीप मिश्रा हैं। संदीप मिश्रा हैं। देखिए रात में भी रिकॉर्ड करने में एक समस्या ही है कि जो गली वाले डॉग हैं जो अपना बेचारे भूखते रहते हैं रात भर, तो ये भी एक दिक्कत ही है। दिन का भी दिक्कत है, रात का ही दिक्कत है, तो थोड़ा मैनेज कीजिए आप लोग भी, क्योंकि देखिए मेरे पास तो सेटअप है नहीं, हम रूम ही में रिकॉर्ड करते हैं तो थोड़ा आवाज़ तो आएगा ही। नेक्स्ट है कि राही सरनोबत ने किस स्पर्धा में भारत के लिए स्वर्ण पदक प्राप्त किया है? तो जो राही सरनोबत सरनोबत हैं वो किस स्पर्धा में भारत के लिए स्वर्ण पदक प्राप्त किया है? तो शूटिंग में। किस चीज़ में? शूटिंग में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो राही सरनोबत है, आपको याद रखना है कि पच्चीस में पच्चीस मीटर जो है एयर पिस्टल में जो है इनके द्वारा स्वर्ण पदक जीता गया है।
नेक्स्ट है कि व्हाट्सएप पेमेंट इंडिया बिजनेस के प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो किसे नियुक्त किया गया है? तो मनीष महात्मे को, मनीष महात्मे को। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय थल सेना के मित्र शक्ति सैन्य अभ्यास का आठवां संस्करण कहाँ आयोजित किया गया है? तो कहाँ पर आयोजित किया गया है? अम्पारा श्रीलंका में, अम्पारा श्रीलंका में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस राज्य ने अगले पाँच वर्षों में राज्य में मूलभूत शिक्षा को बदलने के लिए साल्ट कार्यक्रम शुरू किया है? तो जो साल्ट कार्यक्रम शुरू किया गया है आंध्र प्रदेश के द्वारा, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाथी मिर्च के लिए किस राज्य को जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो मणिपुर को प्रदान किया गया है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार का प्रथम ट्रैफिक आईजी किसे बनाया गया है? अच्छा क्वेश्चन है। तो बिहार का प्रथम जो ट्रैफिक आईजी किसे बनाया गया है? तो एम आर नायक को बनाया गया है, एम आर नायक को बनाया गया है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस 2021 का विषय क्या है? तो इसका विषय है कि भूख को समाप्त करे, खाद्य सुरक्षा और बेहतर पोषण प्राप्त करे और सतत कृषि को बढ़ावा दे। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो आपके भूख से संबंधित S D G sustainable development goal second में है, ठीक है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किसे जो है केंद्रीय जांच ब्यूरो का विशेष निर्देशक नियुक्त किया गया है? तो किसे नियुक्त किया गया है? प्रवीण सिन्हा को। किसे? प्रवीण सिन्हा को। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्रग्रह अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्रग्रह दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो 30 जून को मनाया जाता है, 30 जून को। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि राज्य के प्रथम पक्षी महोत्सव का टैगलाइन क्या है? राज्य के प्रथम पक्षी महोत्सव का टैगलाइन क्या है? तो पक्षी यदि संग है तो जीवन में रंग है। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। राज्य के प्रथम पक्षी महोत्सव कहाँ पर होता है? तो जमुई में होता है। कहाँ पर होता है? जमुई में होता है। जमुई के नागी एवं नकटी पक्षी अभ्यारण्य में किया जाता है, जिसका नाम क्या है? कलरव। क्या नाम है? कलरव उसका नाम है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि कोरोना काल में चुनाव के लिए किस राज्य को चुनाव आयोग ने बेस्ट स्टेट कैटेगरी में पुरस्कृत किया है? तो बिहार को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि दुनिया के दूसरे सबसे बड़े जल विद्युत बांध की पहली दो इकाइयों बेहतन बांध का संचालन शुरू किया गया है। बांध का निर्माण किस देश में किया गया है? तो चीन में किया गया। कहाँ पर? चीन में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 2021 के फुकुओका ग्रैंड पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो किसे सम्मानित किया गया है? ये सम्मानित किया गया है साईनाथ को। किसे? साईनाथ को, पलागुम्मी साईनाथ। आपको सिर्फ याद रखना है साईनाथ को। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 को यूएई और ओमान में आयोजित करने के लिए ट्रांसफ़र कर दिया गया है। पहले यह टूर्नामेंट जो है किस देश में होना था? तो पहले जो ये जो टूर्नामेंट था भारत में होना था। कहाँ पर? भारत में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोबारा देख लीजिए कि आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 को यूएई, यूएई और ओमान में आयोजित करने के लिए ट्रांसफ़र कर दिया गया। पहले यह टूर्नामेंट किस देश में होता? तो भारत में होता। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका विजेता कौन है? तो ऑस्ट्रेलिया जो पहली बार जीतता है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, किसे हरा के? न्यूजीलैंड को हरा के। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है भारतीय रिजर्व बैंक ने किस श्रेणी के बैंकों को लक्षित आउटसोर्सिंग के लिए दिशा निर्देश जारी किया है? तो सहकारी बैंकों को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है एशिया के सबसे लंबे high speed track N A T R A X का उद्घाटन भारत के किस शहर में किया है? तो इंदौर में किया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस पूर्वी पड़ोसी देश के साथ भारत ने स्वास्थ्य अनुसंधान के क्षेत्र में समझौता ज्ञापन पर सिग्नेचर किए हैं? तो म्यांमार के साथ में। किसके साथ में? म्यांमार के साथ में। दोबारा देख लीजिए, निम्नलिखित में से किस पूर्वी पड़ोसी देश के साथ भारत ने स्वास्थ्य अनुसंधान के क्षेत्र में समझौता ज्ञापन पर सिग्नेचर किया है? तो म्यांमार के साथ में। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि वर्ष 2021 में मिथिला मधुबनी पेंटिंग की किस कलाकार को जो है पद्मश्री से सम्मानित किया गया है? तो दुलारी देवी को। किसे? दुलारी देवी को सम्मानित किया गया है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार भारत सरकार ने वर्ष 2019-20 में स्वास्थ्य और शिक्षा पर कितना खर्च किया गया है? तो स्वास्थ्य पर जो है one point one point five percent और शिक्षा पर जो है थ्री पॉइंट फाइव परसेंट। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत के राष्ट्रपति ने किस राज्य में अंबेडकर स्मारक की आधारशिला रखी? तो उत्तर प्रदेश में। कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत की प्रथम महिला क्रिकेटर कौन है जिन पर राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी ने चार साल का डोपिंग प्रतिबंध लगाया है? तो अंशुला राव पर। किस पर? अंशुला राव पर। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है बजट 2021-22 के अनुसार भारत की अर्थव्यवस्था में किस तरह की जीडीपी वृद्धि अनुमानित की गई है? तो भी आकार की। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। शुरुआत में क्या था कि इसे समझिए कि शुरुआत में जो अर्थव्यवस्था आपकी ग्रोथ कर रहा था, लेकिन जब कोविड आया तो जो अर्थव्यवस्था चला गया नीचे, ठीक है। उसके बाद फिर से जब कोविड खत्म होगा तो अर्थव्यवस्था क्या होगा, लगातार रिकवर करेगा, तो फिर भी से बनाएगा कि नहीं, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि ITU global cyber securities index 2020 में किस देश ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका जो है पहला स्थान हासिल किया है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन है? तो रेखा शर्मा है। कौन है? रेखा शर्मा। इनका कार्यकाल को एक साल के लिए बढ़ा दिया गया है, ठीक है। इनके कार्यकाल को जो है एक वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक वर्ष नहीं, तीन वर्ष के लिए बढ़ाया गया, ठीक है। कितने वर्ष के लिए? तीन वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया है, एक नहीं तीन वर्षों के लिए, हम गलती बोल दिए, एक वर्ष नहीं तीन वर्ष के लिए, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि इसरो द्वारा चंद्रयान तीन का प्रक्षेपण कब करने की योजना बनाई गई है? तो 2022 में बनाई गई है। कब बनाई गई है? 2022 में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि सरस आजीविका मेला 2021 किस राज्य में संपन्न हुआ है? तो सरस आजीविका मेला 2021 जो है ये कहाँ पर संपन्न हुआ है? तो उत्तर प्रदेश में संपन्न हुआ है। फिर से देख लीजिए, सरस आजीविका मेला 2021 किस राज्य में संपन्न हुआ है? तो उत्तर प्रदेश में संपन्न हुआ है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि केराबिक वैश्विक ऊर्जा और पर्यावरण नेतृत्व पुरस्कार केराबिक सम्मेलन 2021 में किस भारतीय को प्रदान किया गया है? तो नरेंद्र मोदी को प्रदान किया गया, नरेंद्र मोदी को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि गोल्डन ग्लोबल अवार्ड 2021 में किस प्रविष्टि ने सबसे अधिक पुरस्कार जीता है? तो क्राउन ने। किसने? क्राउन ने सबसे अधिक पुरस्कार जीता है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस राज्य ने खाद्य पदार्थों में मिलावट करने वालों को आजीवन कारावास की सज़ा देने वाले कानून को मंजूरी दी है? तो मध्य प्रदेश ने। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि शून्य भेदभाव दिवस कब मनाया जाता है? तो एक मार्च को मनाया जाता है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी का प्रशासनिक भवन कहाँ बनाया गया है? तो कहाँ पर बनाया गया है? नालंदा में बनाया गया है। कहाँ पर? नालंदा में बनाया गया है, नालंदा में। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि land ports authority of India ने 1 मार्च 2021 को अपना नौवां स्थापना दिवस मनाया। Land ports authority of India किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? तो गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। अच्छा क्वेश्चन है, गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। गृह मंत्री कौन है और सहकारिता मंत्री कौन है? तो अमित शाह जो है गृह मंत्री और सहकार सहकारिता मंत्री दोनों हैं। नेक्स्ट है संघीय बजट 2021-22 में निम्नलिखित में से कौन सी योजनाएं चलाई जाने की घोषणा की गई है? तो दोबारा देख लीजिए कि संघीय बजट 2021-22 में निम्नलिखित में से कौन सी योजनाएं चलाए जाने की घोषणा की गई है? तो आत्म प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वास्थ्य भारत, आत्म प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वास्थ्य भारत तो चलाए जाने की घोषणा की गई है। मिशन पोषण टू जीरो घोषणा की गई है। जल जीवन मिशन शहरी, इसे भी, मेगा निवेश टेक्सटाइल पार्क योजना, ये भी। तो सारे के सारे आपके जो योजनाएं चलाई जाने की घोषणा की गई है संघीय बजट 2021-22 में, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा, एक से अधिक। नेक्स्ट है कि केंद्रीय बजट 2021-22 में निम्न में से किस टीके को किस टीके को जो है सारे देश में लगवाए जाने की घोषणा की गई है? तो नीमो नीमोकोकल वैक्सीन को, ठीक है, नीमोकोकल वैक्सीन को। अच्छा क्वेश्चन है, दोबारा देख लीजिएगा कि केंद्रीय बजट 2021-22 में निम्न में से किस टीके को जो है सारे देश में लगवाए जाने की घोषणा की गई है? तो नीमोकोकल वैक्सीन को, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि केंद्र सरकार का पहला डिजिटल बजट किस वर्ष के लिए लोकसभा में पेश किया गया? तो 2021-22 के लिए। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। केंद्र सरकार द्वारा केंद्र सरकार का पहला डिजिटल बजट, ध्यान रखिएगा, पहला डिजिटल बजट किस वर्ष के लिए लोकसभा में पेश किया गया? तो 2021-22 के लिए पेश किया गया। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि मूडीज रेटिंग एजेंसी के अनुसार भारत की जीडीपी 2021-22 में कितने प्रतिशत बढ़ेगी? तो कितना बढ़ेगी? 9.6%। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जबकि विश्व बैंक के हिसाब से कितना बढ़ेगी? तो साढ़े सात परसेंट। नेक्स्ट है कि आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 भारत में इंटरनेट उपभोक्ताओं की संख्या लगभग कितनी है? तो लगभग 77 करोड़ है।
तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भौतिकी के लिए 2021 का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया है? तो किसे दिया गया है? मनाबे, हेसलमैन, पेरेसी, तीनों को दिया गया है। तो एक दो तीन, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि टोक्यो पैरा ओलंपिक 2020 में भारतीय पदक विजेता में कितने खिलाड़ियों का संबंध बिहार से है? तो दो खिलाड़ियों का संबंध आपके बिहार से है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक का नाम क्या है? एक का नाम आपका है प्रमोद भगत है। एक कौन है? एक प्रमोद भगत है और दूसरा कौन है? शरद कुमार है। कौन है? प्रमोद भगत और शरद कुमार। नोट कीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। वैशाली जिले के प्रमोद भगत जो है बैडमिंटन में स्वर्ण पदक, जबकि ऊंची कूद में जो है मुजफ्फरपुर के रहने वाले शरद कुमार के द्वारा जो है कांस्य पदक जीता गया है। इसे नोट कीजिएगा, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। वैश्विक संरक्षण मानकों के अनुसार भारत में कुल कितने बाघ अभ्यारण्यों को मान्यता मिली है? तो चौदह। कितने? चौदह। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। असम और मध्य प्रदेश में जो है तीन तीन बाघ अभ्यारण्य है, तीन तीन बाघ अभ्यारण्य है। तमिलनाडु में कितना है? तो तमिलनाडु में आपके दो बाघ अभ्यारण्य है। बिहार में एक है, वाल्मीकि। नेक्स्ट है कि इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2020 के अनुसार बड़े राज्यों में अंतिम स्थान किस राज्य को मिला है? तो उत्तर प्रदेश को अंतिम स्थान मिला है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार को कौन सा स्थान मिला है? तो बिहार को तेरहवां स्थान मिला है, बिहार को तेरहवां स्थान मिलता है, ठीक है। प्रथम स्थान किसे मिलता है? तो महाराष्ट्र को पहला स्थान मिलता है। नेक्स्ट है कि भारत में विदेशी पर्यटकों के आगमन के क्रम क्रम सही क्रम क्या है? तो सबसे अधिक जो आपके पर्यटक कहाँ पर आते हैं? तो तमिलनाडु में सबसे अधिक आते हैं, उसके बाद महाराष्ट्र में, उसके बाद उत्तर प्रदेश में आते हैं। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि ब्रिक्स देशों द्वारा स्थापित न्यू डेवलपमेंट बैंक में शामिल नए सदस्य देश कौन है? तो बांग्लादेश है, उरुग्वे भी है और संयुक्त अरब अमीरात भी है, तीनों के तीनों हैं। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो ब्रिक्स में कितने कंट्री हैं? तो पांच कंट्री हैं, Brazil, Russia, India, China, South Africa. Next है कि यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों की सूची में इंग्लैंड के किस शहर को हटा दिया गया है? तो इंग्लैंड के किस शहर को हटा दिया गया है? लिवरपूल को हटा दिया गया है, लिवरपूल को। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसके जो मूल ढांचा था उसमें बदलाव के कारण। नेक्स्ट है कि फिफ्टी वनवा दादा साहेब फाल्के पुरस्कार के विजेता कौन है? तो रजनीकांत है। कौन है? रजनीकांत है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि चीन ने किस नदी पर दुनिया के सबसे बड़े बांध परियोजना के निर्माण को मंजूरी दी है? तो किस नदी पर? यारलुंगा जांगबो नदी पर, ठीक है, यारलुंगा जांगबो नदी पर। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में तीन हज़ार एवं आईपीएल में छः हज़ार रन पार करने वाला एकमात्र बल्लेबाज कौन है? तो विराट कोहली है। अच्छा क्वेश्चन है। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में तीन हज़ार एवं आईपीएल में छः हज़ार रन पार करने वाला एकमात्र बल्लेबाज कौन है? तो विराट कोहली भारत के हैं। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो विराट कोहली के बारे में याद रखिएगा कि अब जो विराट कोहली हैं सिर्फ टेस्ट के कप्तान है। विराट कोहली जो है अब सिर्फ टेस्ट के कप्तान है, जबकि रोहित शर्मा जो है टेस्ट और वनडे के कप्तान बन गए हैं। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि विश्व में पहला एलिफेंट रिजर्व किस राज्य में, विश्व में पहला एलिफेंट रिजर्व किस राज्य के द्वारा बनाया जा रहा है? तो किस, छत्तीसगढ़ के द्वारा बनाया जा रहा है, ठीक है, छत्तीसगढ़ के द्वारा बनाया जा रहा है। दोबारा देख लीजिए कि विश्व में जो है पहला एलिफेंट रिजर्व किस राज्य के द्वारा बनाया जा रहा है? तो छत्तीसगढ़ राज्य के द्वारा बनाया जा रहा है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि चक्रवाती तूफान निवार के उत्पत्ति का क्षेत्र निम्नलिखित में से कहाँ था? तो बंगाल की खाड़ी था। कौन था? बंगाल की खाड़ी था। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इससे प्रभावित कौन सा क्षेत्र था ज़्यादातर? तो तमिलनाडु और पुडुचेरी ज़्यादा प्रभावित हुआ था। इसका नाम किसके द्वारा दिया गया था? जो निवार नाम है कौन देता है? तो ईरान के द्वारा दिया गया था, ठीक है, किसके द्वारा? ईरान के द्वारा इसका नाम दिया गया था। नेक्स्ट है world safe series, world safe series index 2021 के अनुसार विश्व का सबसे सुरक्षित शहर कौन है? तो कोपनहेगन है। कौन है? कोपनहेगन है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कोपनहेगन किस देश में स्थित है? तो डेनमार्क में, ठीक है, डेनमार्क में स्थित है। नेक्स्ट है कि रसायन विज्ञान में नोबेल पुरस्कार 2021 दिया गया है। रसायन विज्ञान में, तो रसायन विज्ञान में किसे दिया गया है? तो बेंजामिन लिस्ट को दिया गया है और मैकमिलन को दिया गया है, ठीक है। तो एक और दो सही हो जाएगा, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, जबकि अब्दुल रज्जाक को जो है साहित्य के क्षेत्र में दिया गया है। नेक्स्ट है कि सन क्रीम के उपयोग पर प्रतिबंध लगाने वाला विश्व का पहला देश कौन है? तो जो विश्व का पहला देश है पलाऊ है। कौन है? पलाऊ है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2021 के फाइनल में मैन ऑफ द मैच किसे प्रदान किया गया था? तो काइल जेम काइल काइल जेमिसन को, काइल जेमिसन को प्रदान किया गया था। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। किसके द्वारा जीता गया था आपको वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2021 का फाइनल? तो न्यूजीलैंड के द्वारा जीता गया था भारत को हरा के। नेक्स्ट है कि भारत एवं ब्रिटेन का संयुक्त अभ्यास कोकण में किस भारतीय जहाज ने हिस्सा लिया? अच्छा क्वेश्चन है कि भारत एवं ब्रिटेन का संयुक्त अभ्यास कोकण में किस भारतीय जहाज ने हिस्सा लिया? तो I N S Tabar, I N S Tabar. तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि पुस्तक गीता गोविंदा जयदेवा डिवाइन ओडिसी के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं डॉक्टर उत्पल के बनर्जी हैं, डॉक्टर उत्पल के बनर्जी हैं। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है कि अब्दुल रज्जाक गुरनाह को वर्ष 2021 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया। उनका संबंध जो है किस देश से? तो उनका संबंध जो है तंजानिया से है। कहाँ से? तंजानिया से है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन रहते कहाँ पर हैं? इंग्लैंड में रहते हैं। नेक्स्ट है कि एक सेकेंड, हाँ, 25 अगस्त 2021 को किस मंत्रालय द्वारा जो है समृद्ध कार्यक्रम की शुरुआत की गई है? तो इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि पैरा ओलंपिक 2020 में चर्चा में रही भावना पटेल का संबंध किस खेल से है? तो पैरा टेबल टेनिस से, पैरा टेबल टेनिस से है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर से देख लीजिए, पैरा ओलंपिक 2020 में चर्चा में रही भावना पटेल का संबंध जो है किस खेल से है? तो पैरा टेबल टेनिस से है, पैरा टेबल टेनिस से है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि एस सी ओ सदस्य देशों द्वारा पाब्बी एंटी टेरर 2021 युद्धाभ्यास का आयोजन किस देश में किया गया? तो पाकिस्तान, पाकिस्तान में किया गया। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसे दोबारा एक बार आप लोग चेक कीजिएगा, ठीक है, इस क्वेश्चन को आप लोग भी चेक कीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि किस देश के भूवैज्ञानिकों ने पृथ्वी पर जो है 1.6 बिलियन वर्ष पुराने पानी की खोज की है? किस देश के भूवैज्ञानिकों ने जो है पृथ्वी पर 1.6 बिलियन वर्ष पुराने पानी की खोज की है? तो कनाडा के वैज्ञानिकों ने। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस संस्थान ने एम एस एम ई के लिए एम एस एम ई के लिए जो है श्वास श्वास और आरोग्य ऋण योजना की शुरुआत की है? दोबारा देख लीजिए कि निम्नलिखित में से किस संस्थान ने जो है एम एस एम ई के लिए स्वास्थ्य और आरोग्य ऋण योजना की शुरुआत की है? तो किसके द्वारा? सिडबी के द्वारा इसकी शुरुआत की गई है, सिडबी के द्वारा, ठीक है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सिडबी भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि एक भारत श्रेष्ठ भारत अभियान के तहत बिहार को किस राज्य से जोड़ा गया है? तो बिहार को जो है मिजोरम, मिजोरम और त्रिपुरा से जोड़ा गया है, ठीक है, मिजोरम और त्रिपुरा से जोड़ा गया है। तो एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन, इसे जरूर मार्क कीजिएगा। मिजोरम और त्रिपुरा से जोड़ा गया है, तो एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा, तो ई ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अभी हाल ही में ईडा तूफान ने किस देश में तबाही मचाई? तो किस देश में तबाही मचाया है? तो यूएसए में तबाही मचाया है। कहाँ पर? यूएसए में। तो ए इसका सॉरी सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत सरकार ने सार्वजनिक उद्यम विभाग को भारी उद्योग मंत्रालय से हटाकर किस मंत्रालय के अंतर्गत रखा है? तो किस मंत्रालय के अंतर्गत रखा है? तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस मतलब कि वित्त मंत्रालय के अंतर्गत रखा है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि टोक्यो पैरा ओलंपिक 2021 के उद्घाटन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक कौन थे? तो टेक चंद थे। कौन थे? टेक चंद थे। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत की मदद से किस देश में निर्मित मंगदेछू जल विद्युत परियोजना को लंदन स्थित इंस्टीट्यूशन ऑफ सिविल इंजीनियर्स द्वारा ब्रुनेल मेडल से सम्मानित किया गया है? तो भूटान में निर्मित मंगदेछू जल विद्युत परियोजना को जो है ब्रुनेल मेडल से सम्मानित किया गया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत के उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू के चार साल के कार्यकाल का वर्णन किस किताब में किया गया है? तो किस किताब में किया गया है? ये किया गया है रिफ्लेक्टिंग, रीकलेक्टिंग, रिकनेक्टिंग में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हल्के लड़ाकू विमान तेजस द्वारा beyond visual range missile Python five का सफल परीक्षण किया गया। पाइथन फाइव मिसाइल है, जो पाइथन फाइव मिसाइल है हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल है, हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 12 वर्ष से 15 वर्ष के बच्चों के टीकाकरण के लिए फाइजर बायोटेक की वैक्सीन को मंजूरी देने वाला पहला देश कौन बन गया है? तो कनाडा बन गया। कौन देश बन गया है? कनाडा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि किस देश के राष्ट्रपति जिनका नाम है इद्रिस डेबी इतनों की मौत विद्रोहियों के विरुद्ध संघर्ष में 20 अप्रैल 2021 को युद्ध के मैदान में हो गई। तो चाड के राष्ट्रपति थे, कहाँ के? चाड के। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोबारा देख लीजिएगा कि किस देश के राष्ट्रपति इद्रिस डेबी इतनो इतनो की मौत जो है विद्रोहियों के विरुद्ध संघर्ष में 20 अप्रैल 2021 को युद्ध के मैदान में हो गई। तो चाड के राष्ट्रपति की, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में जारी Stockholm International Peace Research Institute SIPRI 2021 के रिपोर्ट के अनुसार 2021 के प्रारंभ में भारत में परमाणु हथियारों की संख्या कितनी है? तो 156 है। कितना है? 156 है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने मैं भी डिजिटल थ्री जीरो अभियान का शुभारंभ किया है? तो किसके द्वारा शुरू किया गया? आवास एवं शहरी मंत्रालय के द्वारा। अभ्यास आवास एवं शहरी मंत्रालय के द्वारा जो है मैं भी डिजिटल थ्री जीरो अभियान की शुरुआत की गई है। नेक्स्ट है कि 2020 का एशियन भारोत्तोलन चैंपियनशिप अप्रैल 2021 में संपन्न हुआ। इस संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार कर गलत कथन को ढूंढना है। भारतीय महिला भारोत्तोलक झिल्ली दल बेहेटा ने 45 किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीता, तो सही बात है। भारत की मीराबाई चानू ने उनचास किलोग्राम भार वर्ग भार वर्ग में कुल 119 किलोग्राम वजन उठाकर जो है नया रिकॉर्ड बनाया और स्वर्ण पदक जीता। स्वर्ण पदक नहीं जीता, कौन सा पदक जीता? तो कांस्य पदक जीता, तो ये आपके गलत हो जाएगा। इस चैंपियनशिप का आयोजन जो उज्बेकिस्तान के ताशकंद में अप्रैल 2021 में हुआ था, तो सही है। अंक तालिका में चीन शीर्ष स्थान पर था, तो सही बात है, और भारत आठवें स्थान पर था। ठीक है, तो बी आपके जो ऑप्शन है गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से किस संस्थान द्वारा विश्व का पहला अत्याधुनिक smart bio filter you breathe life विकसित किया गया है? तो किसके द्वारा विकसित किया गया है? तो भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान रोपड़ के द्वारा विकसित किया गया है। अच्छा क्वेश्चन है, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान रोपड़ के द्वारा विकसित किया गया है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि वित्त वर्ष 2020-21 में भारत का कृषि निर्यात कितना रहा? तो भारत का जो कृषि निर्यात है 41.8 अरब डॉलर रहा। कितना? 41.8 अरब डॉलर रहा, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में विभिन्न संस हाल ही में विभिन्न संगठनों ने किस राज्य में तुलु को राजभाषा का दर्जा प्रदान करने और इसे संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल करने की मांग करते हुए एक अभियान प्रारंभ किया है? तो आपको याद रखना है ये प्रारंभ किया गया है एक बार देख लीजिए, केरल में और कर्नाटक में, ये दोनों में किया गया है, ठीक है। केरल और कर्नाटक दोनों में, तो एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा, तो ई ऑप्शन आपके सही हो जाएगा। दोबारा देख लीजिएगा कि हाल ही में विभिन्न संगठनों ने किस राज्य में तुलु को राजभाषा का दर्जा प्रदान करने और इसे संविधान की आठवीं अनुसूची में जो है शामिल करने की मांग करते हुए एक अभियान प्रारंभ किया गया था, तो कर्नाटक और केरल में किया गया था, तो ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अर्थ ओवरशूट डे 2021 कब मनाया गया? तो 29 जुलाई को मनाया गया, 29 जुलाई को, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो अर्थ ओवरशूट डे है इसकी शुरुआत कब से होती है? तो 19 दिसंबर उन्नीस सौ सतासी से। नेक्स्ट है अप्रैल 2021 में मनाए जाने वाले प्रमुख दिवसों को उनके थीमों के अनुसार निम्नलिखित युगों में से कौन आपके सम्मिलित नहीं है? तो इसमें देखिए जो पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को मनाया जाता है और इसका थीम क्या है? तो रीस्टोर योर अर्थ है, तो सी ऑप्शन आपके गलत हो जाएगा, बाकी सारे के सारे ऑप्शन आपके सही है, इसे आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि विजडन के द्वारा 2010 के दशक का सर्वश्रेष्ठ एक दिवसीय क्रिकेटर किसे चुना गया है? तो विराट कोहली को चुना गया। किसे? विराट कोहली को चुना गया है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि स्टैंड अप इंडिया योजना को, stand up stand up India योजना को जो है वर्ष 2016 में आरंभ किया गया था, जिसकी अवधि को हाल ही में सरकार ने कब तक के लिए बढ़ा दिया है? तो 2025 के लिए बढ़ा दिया है, 2025 तक के लिए बढ़ा दिया है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट है कि वर्ष 2021 में महत्वपूर्ण संस्थाओं के अध्यक्ष पद पर नियुक्त हुए व्यक्तियों में निम्नलिखित में से युगों में से कौन से आपके सम्मिलित नहीं है? इसमें से देखिए कौन सम्मिलित नहीं है। लघु उद्योग एवं विकास विकास बैंक सिडबी के नए चेयरमैन का चेयरमैन सह प्रबंधक कौन बने हैं? यस रमन बने हैं, तो सही है। नैसकॉम के चेयरमैन रेखा मेनन है, सही है। भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष टीवी नरेंद्रन है, ये भी सही है। माइक्रोसॉफ्ट के नए चेयरमैन सत्य नडेला है, तो सारे के सारे ऑप्शन सही है, कोई भी इसमें गलत वलत नहीं है, तो ई ऑप्शन आपके राइट हो जाएगा, ठीक है जी, ई ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बिहार राज्य चुनाव आयोग ने पंचायत चुनाव के लिए अधिसूचना जारी की, यह चुनाव कितने चरणों में संपन्न हो गए? तो ग्यारह चरणों में ये पूछा जाएगा, ठीक है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। साथ ही आपको याद रखना है कि 24 सितंबर से चुनाव शुरू होगा और कब ख़त्म होगा? तो 12 दिसंबर को समाप्त होगा, 12 दिसंबर को समाप्त भी हो चुका है, ठीक है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से किन्हें जो है भौतिक विज्ञान के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया है? अच्छा क्वेश्चन है। भौतिक विज्ञान के लिए जो है शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया है, तो किसे प्रदान किया गया है? डॉक्टर कनक शाह को, डॉक्टर कनक शाह को, दो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि doctor A P J Abdul Kalam science city का निर्माण बिहार राज्य के किस जिले में किया जा रहा है? तो पटना में किया जा रहा है, पटना में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि वास्तुकला के क्षेत्र में 2021 का प्रतिष्ठित प्रतिष्ठित आपके जो है प्रित्जकर पुरस्कार किसे दिया गया है? तो किसे दिया गया है? यह दिया गया आपके जीन फिलिप बासल, ये फ्रांस के हैं, और एनी एनी लोकेटॉन इन्हें दिया गया है। तो ये दोनों को संयुक्त रूप से दिया गया है। तो एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा। देख लीजिए फिर से, जीन फिलिप बासल और एनी एनी लेकेटॉन को, तो ई ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर रक्षा मंत्रालय द्वारा बिहार के किस व्यक्ति को चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ प्रशस्ति से सम्मानित किया गया है? तो जितेंद्र कुमार को सम्मानित किया गया। किसे? जितेंद्र कुमार को सम्मानित किया गया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि आयु संवाद मेरा स्वास्थ्य मेरी जिम्मेदारी क्या है? तो आयुर्वेद और कोविड उन्नीस महामारी पर सबसे बड़े जन जागरूकता अभियान कार्यक्रमों में से एक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि इंडिया इनोवेशन इंडेक्स टू जीरो में कौन सा राज्य पहले स्थान पर है? तो कर्नाटक आपके पहले स्थान पर है, ठीक है, कर्नाटक पहले स्थान पर है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से किस भारतीय शहर को जो है ग्लोबल ट्रैफिक कंजेशन रैंकिंग 2021 में दूसरा स्थान मिला है? तो मुंबई को मिला है, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है। निम्न में से जो है किस भारतीय शहर को ग्लोबल ट्रैफिक कंजेशन रैंकिंग 2021 में दूसरा, दूसरा स्थान मिला है? तो मुंबई को दूसरा स्थान मिला है, मुंबई को दूसरा स्थान मिला है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। साथ ही आपको याद रखना है कि मास्को जो है दुनिया का सबसे भीड़ वाला भीड़ भाड़ वाला शहर है। आपसे पूछ देगा कि दुनिया का सबसे भीड़ भाड़ वाला शहर कौन है, तो रूस की राजधानी मास्को है। तो ए ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय शहरी डिजिटल मिशन निम्न में से किस मंत्रालय द्वारा आरंभ किया गया है? तो किस मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है? देख लीजिए, इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है, तो सही बात है। आवास और शहरी कार्य मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है, ये भी सही है।
उसके बाद है जल शक्ति मंत्रालय, जल शक्ति मंत्रालय इसमें आपके शामिल नहीं है। कौशल विकास, जो कौशल विकास मंत्रालय है ये भी आपके इसमें शामिल नहीं है, ठीक है। तो सिर्फ शामिल कौन कौन है तो देख लीजिए, राष्ट्रीय शहरी डिजिटल मिशन, आवास एवं शहरी कार्य मंत्रालय तथा इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय आपके शामिल किया शामिल है। ये तीन गो मंत्रालय आपके शामिल है, जबकि ये दो मंत्रालय शामिल नहीं है। फिर से बोलते हैं, राष्ट्रीय शहरी डिजिटल मिशन एक, आवासीय एवं शहरी कार्य मंत्रालय दो, तीसरा है इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय। तीन मंत्रालय आपके शामिल हैं, तो एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा, तो ई ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल को शामिल किया गया है? अच्छा क्वेश्चन है, तो धौलावीरा को शामिल किया गया है, ठीक है, धौलावीरा को शामिल किया गया है चालीसवां स्थल के रूप में, चालीसवां स्थल के रूप में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। धौलावीरा किस राज्य में स्थित है? तो गुजरात राज्य में स्थित है, वाटर मैनेजमेंट के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है कि ऑपरेशन थ्रस्ट संबंधित है, तो किससे संबंधित है? तो अनाधिकृत अनाधिकृत पैकेज्ड पेयजल की बिक्री पर रोक के लिए, ठीक है। ऑपरेशन थ्रस्ट जो है संबंधित है, किससे संबंधित है? तो अनाधिकृत पैकेज्ड पेयजल की बिक्री पर रोक के लिए, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि सक्षम अभियान भारत सरकार के किस मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है? तो भारत सरकार के पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि वर्ष 2021 में किस देश ने जी ट्वेंटी देशों के पर्यटन मंत्रियों की बैठक आयोजित की? तो इटली ने आयोजित की, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय रेलवे ने हाल ही में सौ में बारह हज़ार H P W A G बारह बी लोकोमोटिव को शामिल किया। इस लोकोमोटिव को किसने विकसित किया है? तो मधेपुरा इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव ने विकसित किया है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मधेपुरा इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव कहाँ पर स्थित है? तो बिहार में स्थित है, ठीक है, बिहार में स्थित है। नेक्स्ट है कि मार्च अप्रैल 2021 में, मार्च अप्रैल 2021 में जो है किस राज्य में विधानसभा का चुनाव नहीं कराया गया? मार्च दो हज़ार मार्च अप्रैल 2021 में जो है किस राज्य में विधानसभा का चुनाव नहीं कराया गया था? तो कहाँ पर आपके चुनाव नहीं हुआ था? तो देख लीजिए, तमिलनाडु में हुआ था, असम में हुआ था, केरल में हुआ था, जबकि गोवा में नहीं हुआ था। गोवा में अब होगा, ठीक है, गोवा में अब होगा, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट, वैश्विक खुशहाली रिपोर्ट 2021 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो एक सौ उनचालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है, एक सौ उनचालीसवां। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि ई कैबिनेट को पूरी तरह से लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन है? तो हिमाचल प्रदेश है। कौन है? हिमाचल प्रदेश है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि दुनिया का पहला जहाज सुरंग किस देश में बनाया जा रहा है? दुनिया का पहला जहाज सुरंग किस देश में बनाया जा रहा है? तो नॉर्वे में। कहाँ पर? नॉर्वे में। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसकी लंबाई कितना होगा? तो 1.7 किलोमीटर इसकी लंबाई होगी। नेक्स्ट है कि सैन्य अभ्यास वज्र प्रहार का ग्यारहवां संस्करण 2021 भारत और किस देश के बीच बकलोह हिमाचल प्रदेश में आयोजित किया गया है? तो भारत और यूएसए के बीच में जो है हिमाचल प्रदेश के बकलोह में आयोजित किया गया है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि अर्थ, अर्थ आवर 2021 27 मार्च को किस थीम के साथ विश्व भर में मनाया गया? तो मनाया गया climate change to save earth के थीम के साथ में, ठीक है, climate change to save earth theme के साथ में मनाया गया। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो किसे सम्मानित किया गया है? मारिया रेसा को। किसे? मारिया रेसा को सम्मानित किया गया है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष पद पर किस भारतीय को दूसरी बार चयनित किया गया है? तो किसे दूसरी बार चयनित किया गया है? नरेंद्र बत्रा को। नरेंद्र बत्रा को दूसरी बार आपके चयनित किया गया है अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष पद पर। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि नेक्स्ट है फी आमे, फी आमे नाओमी मताफा किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है? तो किस देश की? सामोआ का। किस देश की? सामोआ का पहली प्रधानमंत्री बनी है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि जो सामोआ है इसका लोकेशन क्या है, ठीक है। नेक्स्ट है कि ऑस्कर 2021 में इनमें से किसे जो है सर्वोत्तम विदेशी भाषा फिल्म की श्रेणी में पुरस्कार प्राप्त हुआ है? तो किसे प्राप्त हुआ है? यह प्राप्त हुआ है एंदर राउंड को, एंदर राउंड को। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ये डेनमार्क की मूवी है। नेक्स्ट है कि बिहार का पहला रामसर साइट काबर झील किस जिला में स्थित है? तो बेगूसराय में स्थित है, बेगूसराय में स्थित है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। काबर झील कहाँ पर स्थित है? बेगूसराय में स्थित है।
नेक्स्ट है कि वर्तमान में वर्तमान में विश्व बैंक के अध्यक्ष कौन है? वर्तमान में जो है विश्व बैंक के अध्यक्ष कौन है? तो डेविड मालपास हैं। कौन है? डेविड मालपास। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस राज्य ने अनाथों को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए आशीर्वाद नामक एक विशेष योजना की घोषणा की है? तो उड़ीसा राज्य सरकार के द्वारा। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि किस राज्य में उपभोक्ता शिकायत निवारण केंद्र मिन्नागम मिन्नागम का उद्घाटन किया गया है? तो जो मिन्नागम है इसका उद्घाटन तमिलनाडु में किया गया है। क्या है? उपभोक्ता शिकायत निवारण केंद्र है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि ओलंपिक 2020 में भारत ने हॉकी में किस टीम को पराजित कर कांस्य पदक जीता है? तो अच्छा क्वेश्चन है, जर्मनी को पराजित करके जो है कांस्य पदक जीता है, जर्मनी को पराजित करके। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि किस राज्य ने वन बंधु कल्याण योजना को लॉन्च किया है? तो किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो गुजरात सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है, गुजरात सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि इंडिया पोस्ट इंडिया पोस्ट द्वारा लाया गया एक विशेष पोस्टल कवर भारत के किस राज्य द्वारा जारी किया गया है? तो किसके द्वारा जारी किया गया है? तो आंध्र प्रदेश के द्वारा जारी किया गया है। दोबारा देखिए कि इंडिया पोस्ट द्वारा लाया गया एक विशेष पोस्टल कवर भारत के किस राज्य द्वारा जारी किया गया है? तो आंध्र प्रदेश के द्वारा जारी किया गया है। नेक्स्ट है कि किस देश ने ब्रिक्स देशों को शामिल करते हुए ग्रीन हाइड्रोजन पहल पर दो दिवसीय शिखर सम्मेलन की मेजबानी की है? तो भारत ने। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हिमाचल प्रदेश के ऊना जिले में अनाज आधारित एथेनॉल संयंत्र की स्थापना की घोषणा किस कंपनी ने की है? तो एच पी सी एल ने की है, एच पी सी एल ने की है, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड ने किया है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का एक सौ एकवां सदस्य देश निम्नलिखित में से कौन बना है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका बना है, संयुक्त राज्य अमेरिका बना है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 2021 के लिए central European uni central European university open society पुरस्कार किसने जीता है? तो किसके द्वारा जीता गया है? तो जीता गया के के शैलजा के द्वारा। इसको जो ये क्वेश्चन है इसे दोबारा देख लीजिए कि 2021 के लिए central European university open society पुरस्कार किसने जीता है? तो के के शैलजा ने जीता है। किसने जीता है? के के शैलजा ने जीता है central European university open society पुरस्कार, ठीक है।
नेक्स्ट है कि किस राज्य ने दिव्यांगों के लिए सक्षम की कोविड हेल्पलाइन शुरू की है? तो कर्नाटक सरकार के द्वारा जो है दिव्यांगों के लिए जो है कोविड हेल्पलाइन शुरू की है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सक्षम कोविड हेल्पलाइन शुरू की है, ये पूछा आपसे जा सकता है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि आयुध अनुसंधान और विकास प्रतिष्ठान ने विमान से पायलट इंजेक्शन मतलब कि पायलट का बाहर निकलना निकलने के लिए अत्याधुनिक कैनोपी सेवरेंस सिस्टम विकसित किया है। और ये संस्थान कहाँ पर स्थित है, जो संस्थान आपके विकसित किया है तो पुणे में स्थित है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, इसे नोट कीजिएगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट है कि मेडिकल ऑक्सीजन की आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए भारत के लिए प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट ऑक्सीजन किसने लॉन्च किया है? तो जो प्रोजेक्ट ऑक्सीजन है ये लॉन्च किया गया था भारत सरकार के द्वारा। किसके द्वारा? भारत सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया था। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस संस्थान ने जीवन वायु नाम से एक बिजली मुक्त CPAP उपकरण विकसित किया है? तो आईआईटी रोपड़ ने विकसित किया है, आईआईटी रोपड़ ने। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि सुगम्य भारत अभियान संबंधित है। तो सुगम्य भारत जो अभियान है ये संबंधित है दिव्यांग व्यक्तियों से। किससे संबंधित है? तो दिव्यांग व्यक्तियों से संबंधित है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारतीय खिलाड़ियों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा आपके सम्मिलित नहीं है? तो इसमें से देखिए कौन सा आपके जो है सम्मिलित नहीं है। दोबारा देख लीजिए कि टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारतीय खिलाड़ियों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा आपके एक सम्मिलित नहीं है। तो देख लीजिए कौन सम्मिलित नहीं है। पीवी सिंधु के द्वारा कांस्य पदक जीता गया है, तो सही बात है। बजरंग पुनिया के द्वारा जो है रजत नहीं, कौन सा पदक जीता गया है? तो इनके द्वारा कांस्य पदक जीता गया है, तो ये गलत हो जाएगा। नीरज चोपड़ा के द्वारा स्वर्ण पदक जेवलिन थ्रो में, मीराबाई चानू के द्वारा रजत पदक, तो ये सही है। तो गलत कौन है? बी ऑप्शन जो है आपके गलत हो जाएगा, ठीक है, बी ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस संगठन द्वारा कोविड उन्नीस के पश्चात वैश्विक अर्थव्यवस्था के उत्थान हेतु द ग्रेट रीसेट प्रयास को प्रारंभ किया गया है? तो किसके द्वारा? विश्व आर्थिक मंच के द्वारा। दोबारा देखिएगा कि किस संगठन द्वारा कोविड उन्नीस के पश्चात वैश्विक अर्थव्यवस्था के उत्थान हेतु द ग्रेट रीसेट प्रयास को प्रारंभ किया है प्रारंभ किया है तो विश्व आर्थिक मंच ने। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि सरस आजीविका मेला 2021 का आयोजन निम्नलिखित में से किस शहर में किया गया है? तो किस शहर में किया गया है? नोएडा में किया गया है, नोएडा उत्तर प्रदेश में। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है, भारत के बाहर प्रथम योग विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो लॉस एंजल्स में स्थापित किया गया है। लॉस एंजल्स कहाँ पर है? तो यूएसए में स्थापित किया गया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा अंटार्कटिका में भारत का अस्थाई और उसके द्वारा परिचालित अनुसंधान स्टेशन है? तो कौन है? भारती और मैत्री है, ठीक है, भारती और मैत्री है। ये अच्छा क्वेश्चन है, इसे नोट कीजिएगा। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर देखिए आप लोग अगर सौ क्वेश्चन सोल्व करते होंगे तो आपको तो अस्सी क्वेश्चन तो पक्का आता होगा, अस्सी क्वेश्चन तो आपको पक्का ही आता होगा। तो बीस क्वेश्चन अगर आपको याद नहीं है तो उसे क्या कीजिएगा, अगर साइड में लिख सकते हैं तो लिख लीजिएगा, और नहीं तो फिर आपको वीडियो देखना पड़ जाएगा। तो हम चाहेंगे कि आप लोग लिख ही लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि वीडियो एक ही बार देखिए, दोबारा क्या देखिएगा, क्योंकि एग्जाम आपके नज़दीक है। अगर जो BPSC वाले हैं तो आप तो आराम से दो से तीन बार वीडियो को देख सकते हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं है, ठीक है। लेकिन जो बिहार दरोगा वाले हैं तो आप एक ही बार स्पीड करके वीडियो को देख लीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट है, उसके बाद नेक्स्ट है कि प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना सौभाग्य की शुरुआत किस वर्ष की गई? जो सौभाग्य स्कीम है इसकी शुरुआत जो है किस वर्ष की गई थी? तो 2017 में इसकी शुरुआत की गई थी। कब की गई थी? 2017 में जो है सौभाग्य स्कीम की शुरुआत की गई थी। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना, ठीक है। नेक्स्ट है कि स्वामीनाथन आयोग का गठन कब हुआ था? तो स्वामीनाथन आयोग का गठन जो है नवंबर 2004 में हुआ था। कब हुआ था? नवंबर 2004 में हुआ था। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आवाज़ तो मेरा कम नहीं ना है, क्योंकि देखिए हम रात को रिकॉर्ड कर रहे हैं तो उसके कारण थोड़ा हल्का बोल रहे हैं, क्योंकि आसपास वाला बोलेगा कि क्या कर रहे हो तुम। नेक्स्ट है कि नाग मिसाइल का हेलीकॉप्टर रूप कौन सा होता है? ये पूछा हुआ दरोगा का सवाल है कि नाग मिसाइल का हेलीकॉप्टर रूप कौन होता है? तो हेलिना होता है। कौन सा? हेलिना। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि भारत में योगासन को दर्जा मिला है, भारत में जो है योगासन को दर्जा मिला है खेल के रूप में, नोट कीजिएगा खेल के रूप में, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि वैश्विक भूखमरी सूचकांक ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 में भारत को स्थान कौन सा मिला है? तो हंगर में भारत को स्थान एक सौ एकवां मिला है, एक सौ एकवां मिला है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। कितने देशों में? तो 116 देशों में भारत का स्थान एक सौ एकवां है। नेक्स्ट है कि ईज ऑफ डूइंग सूचकांक किस संस्थान द्वारा जारी किया जाता है, जिसे हाल ही हाल ही के घोषणा के अनुसार अब जारी नहीं किया जाएगा? तो वर्ल्ड बैंक के द्वारा जारी किया जाता था, विश्व बैंक के द्वारा। वर्ल्ड बैंक बोला कि इसमें धांधली होता था और इसमें जो है चाइना इन्वॉल्व था, इसीलिए इसे बंद कर दिया गया है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि उत्तर प्रदेश के किस शहर में हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा का उद्घाटन किया गया है? तो कहाँ पर किया गया है उत्तर प्रदेश में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा का उद्घाटन? तो कहाँ पर किया गया? कुशीनगर में किया गया है, ठीक है, कुशीनगर में। तो बी इसका राइट आंसर। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस तिथि को भारतीय प्रधानमंत्री द्वारा तीनों कृषि कानूनों को वापस लेने या रद्द करने की घोषणा की गई? तो 19 नवंबर 2021 को। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। साथ ही आपको ये भी याद रखिएगा कि जो तीनों कृषि कानून था इसे वापस लेने के लिए संसद में प्रस्ताव कब पेश किया गया था, इसे आप लोग नोट कर लीजिएगा, इसे चेक कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि उबेर कप 2021 का विजेता देश निम्नलिखित में से कौन है? तो चीन है। कौन है? चीन है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में किसने जो है 25वीं बार एवरेस्ट फतह करके रिकॉर्ड बनाया है? तो कामी रीता शेरपा ने, कामी रीता शेरपा ने। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये कहाँ के हैं? तो नेपाल के हैं और इनकी आयु कितनी है? तो इक्यावन वर्ष इनकी उम्र है। नेक्स्ट है कि भारत के पहले कृषि निर्यात सुविधा केंद्र के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कर सही कथन का चुनाव करना है, तो सही कथन का चुनाव कर लीजिए। पुणे में पहला कृषि निर्यात सुविधा केंद्र लॉन्च किया गया है, तो सही बात है, लॉन्च किया गया है। यह केंद्र महाराष्ट्र के कृषि और खाद्य निर्यात को बढ़ावा देने में सहायता करेगा, तो करेगा। यह केंद्र यह केंद्र एक नॉलेज बैंक भी विकसित करेगा। यहाँ पर जो है यह केंद्र एक नॉलेज बैंक भी यह केंद्र एक जो है नॉलेज बैंक भी विकसित करेगा, तो सही बात है। कृषि कृषि निर्यात संबंधी जागरूकता भी बढ़ाएगा, तो ये भी करेगा। तो सारे के सारे कथन आपके सही है, तो एक से अधिक इसका सही है। नेक्स्ट है कि किस भारतीय कंपनी ने अमेरिका की ऑक्सी लो कार्बन वेंचर से कार्बन न्यूट्रल ऑयल की विश्व की पहली खेप प्राप्त की है? तो आपको याद रखना है रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड ने, रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड ने। ये दोबारा क्वेश्चन को देखिए, किस भारतीय कंपनी ने अमेरिका की ऑक्सी लो कार्बन वेंचर से कार्बन न्यूट्रल ऑयल की विश्व की पहली खेप प्राप्त की है? तो रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड ने प्राप्त की है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कौन सा सोशल मीडिया टूल किट प्रकाश कौन सा सोशल मीडिया टूल किट प्रकरण से संबंधित होने एवं दिल्ली पुलिस कार्रवाई के कारण मई 2021 में चर्चित रहा? तो ट्विटर। कौन आपके? ट्विटर, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस पेंटर की पेंटिंग वुमेन सिटिंग नियर एक विंडो न्यूयॉर्क में एक नीलामी में 103.4 मिलियन डॉलर में बिकी। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि किस पेंटर की पेंटिंग, किस पेंटर की पेंटिंग जो है women sitting near a window New York में एक नीलामी में जो है 103.4 मिलियन डॉलर में बिकी। तो किसकी पेंटिंग थी? तो पाल पाब्लो पिकासो की। किसकी थी? पाब्लो पिकासो की थी। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, पाब्लो पिकासो। नेक्स्ट है कि किस अफ्रीकन राष्ट्र ने मई 2021 ज्वालामुखी सक्रिय होने के कारण लगभग जो है आठ हज़ार व्यक्ति विस्थापित हो गए, तो कहाँ पर? तो कांगो गणराज्य में, ठीक है, कांगो गणराज्य में। दोबारा देखिए कि किस अफ्रीकन राष्ट्र, यहाँ पर ध्यान रखिएगा, किस अफ्रीकन राष्ट्र में जो है मई 2021 में ज्वालामुखी सक्रिय होने के कारण लगभग जो है आठ हज़ार व्यक्ति विस्थापित हो गए, तो कांगो गणराज्य में जो है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन आपके असत्य है? तो देख लीजिए कौन सा कथन आपके गलत है। इस गठबंधन की चौथी महासभा में 108 देशों ने हिस्सा लिया, तो ये गलत है। यह संगठन जो है one sun one world one grid को लागू करने की एक नोडल एजेंसी है, तो ये भी गलत है। वर्ष 2022 तक भारत में जो है 500 गीगावाट सौर ऊर्जा स्थापित करने का लक्ष्य रखा है, तो 100 गीगावाट आपके स्थापित करने का लक्ष्य रखा है, तो ये भी गलत है। इस गठबंधन की शुरुआत भारत के पहल पर की गई तथा इसका मुख्यालय गुड़गांव हरियाणा में है, तो सही है। तो तीन गो आपके गलत हैं, तो एक से अधिक गलत होने के कारण ई ऑप्शन आपके सही हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 2020-21 के दौरान किस क्षेत्र में भारत में विदेशी प्रत्यक्ष निवेश एफडीआई का अंतर्प्रवाह सर्वोच्च सबसे अधिक जो है एफडीआई किस क्षेत्र में आता है? तो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एवं हार्डवेयर में आता है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय रिजर्व बैंक की वर्ष 2020-21 की वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार देश में चलन करेंसी नोटों की किस राशि के नोट सर्वाधिक हैं? तो पाँच सौ रुपये के नोट सर्वाधिक हैं, पाँच सौ रुपये के नोट सर्वाधिक हैं, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। टोटल आपके इकतीस पॉइंट एक परसेंट पाँच सौ रुपये का नोट का चलन है भारत में। नेक्स्ट है कि एम एस एम ई क्षेत्र की नई परिभाषाओं के अनुसार सूक्ष्म श्रेणी मतलब कि सूक्ष्म श्रेणी उपक्रम उसे माना जाएगा जिसमें प्लांट एवं मशीनरी में निवेश है, कितना निवेश है? एक करोड़ से कम, एक करोड़ से कम, एक करोड़ से कम, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर बोला कि लघु, लघु उद्योग किसे बोला जाता है, ये तो हो गया आपका सूक्ष्म उद्योग हो गया। अगर लघु उद्योग बोला जाएगा तो दस करोड़ और टर्नओवर आपके पचास करोड़ होना चाहिए, ठीक है, दस करोड़ और उसका टर्नओवर आपके अगर पचास करोड़ होगा तो उसे बोलेंगे लघु उद्योग। मध्यम उद्योग किसे बोला जाएगा, तो अगर उसमें निवेश अगर पचास करोड़ होता है, ठीक है, और उसका टर्नओवर कितना होता है? 250 करोड़ होता है, तो उसे क्या बोलेंगे? मध्यम उद्योग बोलेंगे। फिर से हम बोल देते हैं सूक्ष्म उद्योग किसे बोलेंगे? तो जो सूक्ष्म उद्योग होगा उसमें उसमें निवेश कितना होगा? एक करोड़ होगा और उसका टर्नओवर जो है पाँच करोड़ तक होना चाहिए, तो उसे बोलेंगे सूक्ष्म उद्योग। अगर लघु उद्योग किसे बोलेंगे? इसमें निवेश आपके दस करोड़ होना चाहिए और टर्नओवर आपके मतलब कि हाँ टर्नओवर उसका पचास करोड़ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और मध्यम उद्योग पचास करोड़ का निवेश होना चाहिए और उसका टर्नओवर जो है अढ़ाई सौ करोड़ से ज़्यादा उसका टर्नओवर नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री जो है स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि निम्नलिखित में से किसके द्वारा चलाई जा रही है? तो आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि विश्व बैंक की मई 2021 की एक रिपोर्ट के अनुसार विदेशों से संप्रेषित धन की प्राप्तियों में से किस देश का पहला स्थान वर्ष 2020 में रहा है? तो भारत का रहा है। मतलब कहने का मतलब कि जो रेमिटेंस है सबसे अधिक किस देश में आता है? तो भारत में आता है। ये जो ये क्वेश्चन को हम तीसरा बार बता चुके हैं इस वीडियो में, ठीक है। जो रेमिटेंस है सबसे अधिक किस देश में आया है 2020 में? तो भारत में आया है। और सेकेंड स्थान पर कौन है? तो चाइना है। रेमिटेंस क्या होता है ये आपको नहीं बताए हैं। रेमिटेंस क्या होता है कि जैसे कि ये अपना देश भारत है, भारत के कुछ लोग जाके अमेरिका में काम कर रहे हैं, सऊदी अरब में काम कर रहे हैं, तो काम कर रहे हैं तो अपने फैमिली के लिए पैसे तो भेजेंगे ना, तो उसको क्या बोला जाएगा? उसे रेमिटेंस बोला जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत के कृषि मंत्रालय द्वारा मई 2021 में जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2020-21 में देश में खाद्यान्नों का कुल उत्पादन लगभग कितना रहा? तो कुल उत्पादन लगभग कितना रहता है? तो 305 मिलियन टन। कितना? 305 मिलियन टन। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है भारत में 29 जून को राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस घोषित किया गया है। यह दिन किसका जन्म दिवस है? यह दिन जो है किसका जन्म दिवस है? तो पीसी महालनोबिस की। किसकी? पीसी महालनोबिस की। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि सिंगल यूज प्लास्टिक के उत्पादन, भंडारण और इस्तेमाल पर भारत में कब से पूर्ण प्रतिबंध लागू होगा? तो कब से पूर्ण प्रतिबंध लागू होगा? एक जुलाई 2022 से। एक जुलाई 2022 से। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि टोक्यो ओलंपिक 2020 में सर्वाधिक पदक किस खिलाड़ी ने प्राप्त किए हैं? तो एम्मा मैक्यून ने प्राप्त किए हैं। टोटल कितना पदक? सात पदक। एक खिलाड़ी सात पदक जीतता है। इसमें से चार स्वर्ण है और तीन आपके कांस्य पदक है। ठीक है, चार स्वर्ण है और तीन कांस्य पदक है।
नेक्स्ट है कि भारत का पहला ट्रांसजेंडर कम्युनिटी डेस्क किस शहर में स्थापित किया गया है? तो हैदराबाद में स्थापित किया गया है। नेक्स्ट है कि भारत के सबसे बड़े किडनी डायलिसिस किडनी डायलिसिस अस्पताल का उद्घाटन किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में किया गया है? तो दिल्ली में किया गया है, दिल्ली में किया गया है। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस राज्य के प्रसिद्ध सफ़ेद प्याज और बाडा कोलम चावल को जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो महाराष्ट्र का, तो बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो वर्तिका शुक्ला बनी है। नेक्स्ट है कि भारत निर्वाचन आयोग ने सभी मतदान केंद्रों की डिजिटल मैपिंग के लिए किस ऐप को लॉन्च किया है? तो गरुड़ ऐप को लॉन्च किया है, गरुड़ ऐप को लॉन्च किया है। टोक्यो पैरा ओलंपिक 2020 में सर्वाधिक पदक किस देश ने प्राप्त किया है? तो चीन ने प्राप्त किया है। सर्वाधिक पदक किसने प्राप्त किया है? तो चीन ने प्राप्त किया है। कितना पदक? तो 207 पदक। छियानवे आपके स्वर्ण है, 60 रजत है और इक्यावन आपके कांस्य पदक है। भारत के द्वारा कितना पदक जीता गया है? तो 19 पदक, 5 स्वर्ण है, 8 रजत है, 6 कांस्य पदक है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में जो है 9 अगस्त 2021 को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में निम्नलिखित में से किस विषय पर विमर्श किया गया है? तो किस विषय पर विमर्श किया गया है? समुद्री सुरक्षा पर। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोबारा देख लीजिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में 9 अगस्त 2021 को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में निम्नलिखित में से किस विषय पर विमर्श किया गया है? तो समुद्री सुरक्षा पर। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस राज्य ने तीन राष्ट्रीय उद्यानों में नाइट सफारी की शुरू की है? तो नाइट सफारी की शुरुआत की है तीन राष्ट्रीय उद्यानों में मध्य प्रदेश के द्वारा। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस देश ने पहली बार अंतरिक्ष में सैन्य अभ्यास एस्टर एक्स का आयोजन किया है? तो फ्रांस में। कहाँ पर? फ्रांस में। दोबारा देख लीजिए कि निम्नलिखित में से किस देश ने जो है पहली बार अंतरिक्ष में सैन्य अभ्यास एस्टर एक्स का आयोजन किया है? तो जो अंतरिक्ष में प्रथम बार अभ्यास किया है फ्रांस किया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, इसे नोट कीजिएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्तियों के निधन से संबंधित सूची को आपको सम्मिलित करना है, तो सम्मिलित कर लीजिए।
पहला है रोहित सरदाना। तो जो रोहित सरदाना क्या थे? तो पत्र, ये पत्रकार थे, मतलब कि पत्रकारिता से जुड़े हुए थे। उसके बाद है जगमोहन मल्होत्रा, ये क्या थे? तो जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल थे। पंडित देवव्रत चौधरी, ये थे आपके सितार वादक थे। चंद्रो तोमर क्या थे? तो इनका संबंध शूटिंग से था। तो आप लोग इसे मैच कर लीजिएगा, ठीक है, इसे मैच कर लीजिएगा। नेक्स्ट है कि फरवरी 2021 में प्रकाशित पुस्तक ब्यूटीफुल थिंग्स की लेखिका कौन है? तो हंटर बाइडेन है। कौन है? हंटर बाइडेन। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी द्वारा जारी इंडिया एनर्जी आउटलुक 2021 रिपोर्ट के अनुसार किस वर्ष तक भारत जो है चीन एवं अमेरिका के बाद दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा ऊर्जा उपभोक्ता बन जाएगा? तो 2030, 2030 तक। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम वैज्ञानिक पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो किसे दिया गया है? तो अमित केसरबानी को। अमित केसरबानी को। अच्छा क्वेश्चन है, दोबारा देखिए कि निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम वैज्ञानिक पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो अमित केसरबानी को। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस देश ने दुनिया के पहले ऊर्जा द्वीप का निर्माण करने की घोषणा की है? तो डेनमार्क ने। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस संस्था ने कोविड उन्नीस के कारण वर्ष 2020 को वर्स्ट ईयर ऑन रिकॉर्ड घोषित किया है? तो विश्व पर्यटन संगठन ने, विश्व पर्यटन संगठन ने। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में भारतीय मूल के व्यक्ति को नासा द्वारा कार्यकारी प्रमुख बनाया गया है, तो किसे बनाया गया है? तो भव्या लाल को बनाया गया, ठीक है, भव्या लाल को। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस दिन भारत में विभाजन विभीषिका दिवस मनाने की घोषणा की गई है? तो 14 अगस्त को, ठीक है, 14 अगस्त को। तो ए सॉरी 14 अगस्त को, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस संस्थान द्वारा हाल ही में शून्य अभियान की शुरुआत की गई है? तो किसके द्वारा की गई है? नीति आयोग और रॉकी माउंटेन इंस्टीट्यूट के द्वारा, ठीक है। फिर से बोलते हैं, निम्नलिखित में से किस संस्थान द्वारा जो है हाल ही में शून्य अभियान की शुरुआत की गई है? तो शून्य अभियान की शुरुआत जो है नीति आयोग और रॉकी माउंटेन इंस्टीट्यूट के द्वारा किया गया है। तो एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, तो ये ऑप्शन आपके सही हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि केंद्रीय बजट 2021-22 के दौरान घोषित मित्रा योजना का संबंध किस क्षेत्र से है? तो कपड़ा उद्योग से है, मेगा इन्वेस्टमेंट टेक्सटाइल पार्क, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि विंबलडन टेनिस टूर्नामेंट 2021 के महिला एकल की विजेता कौन रही है? तो एस्ले बाल्टी रही हैं। कौन रही है? एस्ले बाल्टी रही हैं, ठीक है, एस्ले बाल्टी। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और विंबलडन टेनिस टूर्नामेंट 2021 के पुरुष एकल के विजेता कौन है? तो नोवाक जोकोविच हैं, नोवाक जोकोविच हैं, ठीक है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस मंत्रालय द्वारा हाल ही में ग्लोबल बायो इंडिया 2021 का आयोजन किया गया है? तो विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत का पहला विरासत संस्थान किस शहर में स्थापित करने की घोषणा की गई है? तो नोएडा में। कहाँ पर? नोएडा में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि जर्मन बाच संस्था द्वारा जारी वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक 2021 के संबंध में कौन सा कथन आपके सत्य है? तो इसमें से कौन सा कथन सत्य है? इस सूचकांक में प्रथम स्थान मोजाम्बिक को प्राप्त हुआ है। इस सूचकांक में भारत का स्थान सातवां है। वर्ष 2020 में भारत का स्थान पाँचवा था। तो सारे के सारे आपके सही है, ठीक है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 25 अगस्त 2021 को किस मंत्रालय द्वारा समृद्ध कार्यक्रम की शुरुआत की गई है? तो जो समृद्ध कार्यक्रम है इसकी शुरुआत इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा किया गया है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत का पहला वर्टिकल फॉरेस्ट टावर माना फॉरेस्टा कहाँ बनाया जा रहा है? तो कहाँ पर बनाया जा रहा है? बेंगलुरु में। कहाँ पर माना फॉरेस्टा कहाँ पर बनाया जा रहा है? तो बेंगलुरु में। भारत का पहला जो है वर्टिकल फॉरेस्ट टावर माना फॉरेस्टा कहाँ पर बनाया जा रहा है? तो बेंगलुरु में, कर्नाटक। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक में निम्न में से कौन सा राज्य जो है शीर्ष तीन में शामिल नहीं है? शीर्ष तीन में शामिल कौन नहीं है? तो राजस्थान आपके शामिल नहीं है। पहला स्थान मध्य प्रदेश को मिला है, ठीक है, पहला स्थान मध्य प्रदेश को मिला है। और उत्तर प्रदेश को कौन सा स्थान मिला है? तो उत्तर प्रदेश को बीसवां स्थान मिला है, ठीक है, उत्तर प्रदेश को बीसवां स्थान मिला है। जबकि आपको याद रखना है बिहार को, बिहार को कौन सा स्थान मिला है? तो बिहार को बाईसवां स्थान मिला है।
नेक्स्ट है कि ओलंपिक 2020 की पदक तालिका में शीर्ष चार स्थान पर रहने वाले देशों का सही क्रम क्या है? तो अमेरिका सबसे ऊपर रहता है, उसके बाद चीन है, और चीन के बाद आपके जापान है, जापान के बाद आपके ग्रेट ब्रिटेन है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत किस नंबर पर रहता है? तो भारत आपके अड़तालीसवें नंबर पर रहता है, ठीक है, भारत आपके अड़तालीसवें नंबर पर रहता है। भारत के द्वारा सात पदक जीता जाता जाता है, एक आपके स्वर्ण है, दो रजत है और चार आपके कांस्य पदक है, ठीक है। क्या है फिर से बोलते हैं, एक स्वर्ण है, एक स्वर्ण है, दो रजत है और चार आपके कांस्य पदक है। टोटल आपके सात पदक जीता जाता है। नेक्स्ट है कि नेक्स्ट आपका है कि पाक की खाड़ी में डुगोंग संरक्षण रिजर्व की स्थापना की घोषणा किस राज्य सरकार ने की है? तो तमिलनाडु राज्य सरकार ने की है, तमिलनाडु। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय रेल द्वारा विश्व की प्रथम हॉस्पिटल ट्रेन का उद्घाटन किया गया, ट्रेन का नाम क्या है? तो ट्रेन का नाम है लाइफलाइन एक्सप्रेस। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 में उल्लेखित ए माइंड विदाउट फियर का संबंध निम्नलिखित में से किस व्यक्ति से है? तो रविन्द्रनाथ टैगोर से, रविन्द्रनाथ टैगोर से। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि काला नमक चावल महोत्सव 2020-21 का आयोजन किस किस स्थल पर किया गया? तो सिद्धार्थनगर में किया गया, सिद्धार्थनगर में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि रामसर सूची में किस देश से सर्वाधिक स्थल आपके शामिल है? तो ग्रेट ब्रिटेन से सर्वाधिक स्थल आपके शामिल है। कहाँ से? ग्रेट ब्रिटेन से जो सर्वाधिक स्थल शामिल है। कितने स्थल? तो 175 स्थल आपके शामिल है रामसर सूची में ग्रेट ब्रिटेन के। भारत के कितने स्थल शामिल हैं? तो सैंतालीस। और सैंतालीसवां स्थल कौन है? तो हैदरपुर है। कहाँ पर स्थित है? हैदरपुर रामसर साइट उत्तर प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट है कि किस राज्य ने नॉलेज इकोनॉमी मिशन शुरू किया है? तो नॉलेज इकोनॉमी मिशन शुरू किया है केरल राज्य सरकार ने। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि देश के प्रथम राष्ट्रीय heart failure research bio bank की स्थापना स्थापना जो है निम्न में से किस संस्थान में की गई है? तो S C T I M S T Thiruvananthapuram में किया गया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदल के क्या रखा गया है? तो मेजर ध्यानचंद खेल रत्न कर दिया गया है प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और जो आपको मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार जीतते हैं उनको कितना राशि दिया जाता है? तो 25 लाख रुपया उनको दिया जाता है। कितना? 25 लाख रुपया उनको दिया जाता है। नेक्स्ट है, विश्व बैंक शिक्षा सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो रंजीत सिंह डिसाले को। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत जो है 2020-25 में इथेनॉल सम्मिश्रण के लिए रोड मैप पर विशेषज्ञ समिति की रिपोर्ट रिपोर्ट का विषय क्या है? तो बेहतर पर्यावरण के लिए जैव ईंधन को बढ़ावा देना। दोबारा देख लीजिए कि भारत 2020-25 में इथ, इथेनॉल सम्मिश्रण के लिए रोड मैप पर विशेषज्ञ समिति की रिपोर्ट का विषय क्या है? तो बेहतर पर्यावरण के लिए जैव ईंधन को बढ़ावा देना। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि ईगल अधिनियम किस देश से संबंधित है? तो आपके संबंधित है यूएसए से। कहाँ से? यूएसए से संबंधित है ईगल अधिनियम। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि सहकारिता विभाग द्वारा बिहार के किस जिले में ऑनलाइन सब्जी बेचने की योजना की शुरुआत की गई है? तो पटना में। कहाँ पर? पटना में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण से blissful hygienic offering to God भोग का प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाली पूर्वी भारत का प्रथम मंदिर निम्नलिखित में से कौन है? तो कौन है? महावीर मंदिर पटना है। कौन है? महावीर मंदिर पटना है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट है कि बिहार में वर्ष 2021 में कितने पौधे लगाए जाने का लक्ष्य रखा गया है? तो पाँच करोड़। कितना? पाँच करोड़। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस गांधीवादी विचारक और जमनालाल बजाज पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति का निधन हो गया? बोधगया के समन्वय आश्रम में 2021 में। दोबारा देख लीजिएगा कि किस गांधीवादी विचारक और जमनालाल बजाज पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति का निधन हो गया? बोधगया के समन्वय आश्रम में 2021 में हो गया। तो उनका नाम क्या था? उनका नाम है द्वारको भाई सुंदरानी। क्या नाम है? द्वारको भाई सुंदरानी उनका नाम है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि पटना आरा सासाराम सड़क को केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय राजमार्ग का दर्जा दिया। राजमार्ग का नाम क्या है? तो एन एच एक सौ उन्नीस ए है। अच्छा क्वेश्चन है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टोक्यो ओलंपिक 2020 में निम्नलिखित में से किस नए खेल को शामिल किया गया है? तो स्केट बोर्डिंग, सर्फिंग, कराटे, स्पोर्ट क्लाइंबिंग को शामिल किया गया है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एक दो तीन चार हो जाएगा, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, हम लोगों ने टोटल आपके 450 प्रश्न को डिस्कस किए हैं। अगर आप 450 प्रश्न को ध्यान से देखे हैं तो आपको हम गारंटी तो कर नहीं देंगे, लेकिन बिहार दरोगा और BPSC के एग्ज़ाम के लिए और भी जो एग्ज़ाम होते हैं उन सभी में जो है कम से कम यहाँ से निन्यानवे परसेंट क्वेश्चन यहीं से पूछे जाएंगे। लगभग निन्यानवे अंठानवे परसेंट क्वेश्चन जो है इसी वीडियो के माध्यम से पूछे जाएंगे। तो आप सभी ने अगर अगर ध्यान से वीडियो देखा है तो आपको एग्ज़ाम में इसकी बहुत ज़्यादा फ़ायदा देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। जो चैनल पर पहली बार आते हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, तभी आपको अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा। Thank you.